नमस्कार साथियों, आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग करंट अफेयर्स के बारे में बात कर रहे हैं और ये करंट अफेयर्स आपका पूरा एक साल का है। 1 जून 2021 से लगाकर 10 मई 2022 तक के करंट अफेयर्स में जो भी आप देखिए घटनाएं घटी इस बीच, उन सब के बारे में बात की जा रही है। और मुझे लगता है कि अगर आप लोगों ने अपने एग्जाम के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखे होंगे तो आप सभी लोग जानते हैं कि करंट अफेयर्स आपकी परीक्षाओं के लिए कितना महत्वपूर्ण होता है। फिर चाहे आप लोग सिविल सर्विस की बात कर लीजिए, स्टेट PCS की बात कर लीजिए, जिसमें यूपी PCS हो गया, बिहार PCS, छत्तीसगढ़, राजस्थान, वो आप देखिए mppsc आपका, और भी तमाम स्टेट आपने एग्जाम करवाते हैं। जैसे आप देखते होंगे कि दरोगा, एसआई की बात कर रहा हूँ, पुलिस, या फिर आप देखते होंगे शिक्षक भर्ती भी होती रहती है। और सेंट्रल लेवल पर भी तो आप देखते हैं कि कई एग्जाम होते हैं, जैसे SSC, Bank, Railway हो गया आपका, समझ रहे हैं आप लोग। तो इन सब के लिए करंट अफेयर्स काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है। और मुझे लगता है कि हम लोग जो सम-सामयिक घटना चक्र देख रहे हैं, इससे आपकी परीक्षाओं में काफ़ी अच्छी संख्या में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं करंट के। और वैसे बता दूं, आप लोगों की मांग भी रहती है कि इस बुक्स को हम लोग कवर करें, और आपने देखा होगा पिछले कुछ सालों से हम लोग इस बुक्स को फॉलो भी कर रहे हैं। और आप लोगों को यकीन हो या ना हो, इस बुक्स को आप लोगों के लिए ही ऑनलाइन मंगाया जाता है कि आप लोगों की मांग रहती है कि आपको उपलब्ध नहीं हो पा रही है। और वैसे आप लोग ऑनलाइन अगर इसे मंगवा सकते हैं, अगर आपके शहर में आ जाए तो अच्छी बात है। फिलहाल आपको बता देता हूँ कुछ टॉपिक, आप लोग समझ लीजिए और पढ़ लीजिएगा। और मुझे लगता है कि सफलता में कहाँ से नोट्स बन रहा है, क्या मिल रहा है, ये मायने नहीं रखता है। आप उसे पढ़ रहे हैं, उसे समझ रहे हैं, ये ही मायने रखता है, उसे आप लोग किस तरह से कवर कर रहे हैं। और इसमें अभी आपने देखा होगा कि हम लोग आपका राष्ट्रीय परिदृश्य भी देख चुके हैं, विधिक परिदृश्य पर भी बात कर चुके हैं, अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य, आर्थिक परिदृश्य, वैज्ञानिक परिदृश्य, संक्षिप्तियां देख चुके थे। और लास्ट इसमें चैप्टर कह लीजिए, टॉपिक कह लीजिए, खेल परिदृश्य बचा हुआ है। इसमें हम लोग लॉन टेनिस के बारे में बात करेंगे, जो टोक्यो ओलंपिक हुए थे 2022 के, उस पर भी बात करेंगे हम लोग। और आपके पैरालंपिक जो हुए थे उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। आज की इसी क्लास में क्रिकेट के हॉकी, फुटबॉल, टेबल टेनिस, मुक्केबाजी, स्नूकर, अन्य इस तरह की खेल से संबंधित तमाम घटनाएं हैं, उन पर हम लोग बात करेंगे। क्या करेंगे? बात करेंगे। और आप लोगों से फिर से कह रहा हूं, कि आप लोग अपने जिस भी एग्जाम की तैयारी करें उसे के पुराने कुछ क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिएगा, उनका मूल्यांकन करना जरूरी है और आप लोगों को करना भी चाहिए। क्या करना चाहिए? पढ़ना भी चाहिए। और इसकी एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है सम-सामयिक घटना चक्र 2022 के नाम से, तो उसमें जाकर आप सभी क्लासों को देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं प्रमुख जो आयोजन हुए हैं उनके बारे में जान लेते हैं और इसमें ग्रैंड स्लैम लॉन टेनिस पर बात करते हैं और इनसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो आप देखेंगे ये स्पर्धा हो गई, ये ऑस्ट्रेलियन ओपन ओपन 2022 हो गया, फ्रेंच ओपन 2021 हो गया, विंबलडन ये 2021 हो गया, यूएस ओपन 2021 हो गया और ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 हो चुका है। तो इसलिए नए आंकड़े हैं और आगे जब आप लोग पेपर देने जाएं उस समय अगर नए आंकड़े आ जाते हैं तो आप लोग उन्हें से भी पढ़िएगा और समझिएगा। इसमें आप देखेंगे पुरुष एकल विजेता उप विजेता है और ये आप देखिए विजेता है और नीचे आप लोग देखेंगे उप विजेता है। और इसी तरह आप देखेंगे फ्रेंच ओपन के विजेता और नीचे उप विजेता और महिला एकल विजेता, ऊपर विजेता आप देखेंगे, नीचे उप विजेता देखेंगे। फिर इसमें आप देखेंगे ऊपर एक बार आप लोग समझ लीजिए, उसके बाद आप लोग पुरुष युगल विजेता और नीचे आप देखेंगे उप विजेता रहेगा। और इसी तरह महिला युगल में विजेता ऊपर रहेगा, नीचे उप विजेता रहेगा। मिश्रित युगल में विजेता ऊपर रहेगा, नीचे उप विजेता रहेगा। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑस्ट्रेलियन ओपन में देखें तो राफेल नडाल स्पेन के हैं, विजेता रहे। डेनिल डेनिल मेदवेदेव ये रूस के हैं, उप विजेता रहे। फ्रेंच ओपन 2021 में नोवाक जोकोविच ये सर्बिया के हैं, ये आप देखेंगे क्या है, विजेता है। और स्टेफानोस सित्सिपास ग्रीस के हैं, उप विजेता है। विंबलडन में इसमें आप देखेंगे नोवाक जोकोविच सर्बिया के हैं, ये विजेता हैं। और आप देखेंगे मोट्टियो बेरेटिनी इटली के हैं, उप विजेता हैं। यूएस ओपन में आप देखें डेनिल मेदवेदेव रूस के हैं, विजेता हैं। नोवाक जोकोविच ये सर्बिया के हैं, उप विजेता हैं। इसी तरह महिला एकल विजेता उप विजेता तो एशले बार्टी ऑस्ट्रेलिया की हैं और वो विजेता रही हैं। डेनियल कॉलिंस अमेरिका की हैं, ये उप विजेता रही हैं। बारबोरा क्रेजिस्कोवा चेक गणराज्य की हैं, विजेता रही हैं। अनास अनास्तासिया पावाल्यूचेंकोवा ये रूस की हैं, उप विजेता रही हैं। क्या रही हैं? उप विजेता रही हैं। और विंबलडन में आप देखेंगे एशले बार्टी ये ऑस्ट्रेलिया की हैं, विजेता है। कैरोलिना प्लिस्कोवा चेक गणराज्य की हैं, उप विजेता है। यूएस ओपन में आप देखेंगे एम्मा राडुकानो यूके के हैं, विजेता है। और लेना फर्नांडीज कनाडा की उप विजेता। पुरुष युगल विजेता में आप देखें तो थाना थानासी कोकिनाकिस और निक किर्गियोस दोनों ऑस्ट्रेलिया के हैं, विजेता रहे। मैथ्यू एबडेन और मैक्स परसेल ये दोनों ऑस्ट्रेलिया के हैं, वो विजेता हैं। फिर आप देखेंगे फ्रेंच ओपन में पेरे ह्यूजेस हर्बर्ट और निकोलस माहुत माहुत ये दोनों फ्रांस के हैं, विजेता हैं। अलेक्जेंडर बुल बुबलिक और एवं आंद्रे गोलो गोलुवेव ये दोनों कजाकिस्तान के हैं, ये उपविजेता है। इसी तरह विंबलडन में देखेंगे तो निकोल मैक्टिक और मैट पाविक दोनों क्रोएशिया के हैं, विजेता हैं आपके। और आप देखेंगे मार्सेल गिनो ग्रेनोलस स्पेन और होरासियो जेवालोस ये अर्जेंटीना के हैं। देखिए उस तरह आप देखेंगे उन अन्य देशों में इसी तरह के नाम लिखे जाते हैं, रखे जाते हैं, तो आप लोगों को ये याद रखना होगा। राजीव राम ये अमेरिका के हैं और जॉस सोलिसबरी ये यूके के हैं, ये विजेता रहे यूएस ओपन युगल पुरुष युगल में। और उपविजेता की बात करें तो जेमी मरे यूके के और ब्रोन ब्रूनो सुआरेस ब्राजील के उपविजेता। इसी तरह महिला युगल में अगर आप देखें किसमें, मगर महिला युगल में तो आप लोगों को देखने को मिलेगा इसमें क्या, इसके बारे में कुछ पॉइंट आप लोग याद रखिएगा कि इसमें महिला विजेता हो गई, युगल विजेता और नीचे उपविजेता बारबा बारबोरा क्रेजिस्कोवा और कैटरीना सिनियाकोवा दोनों चेक गणराज्य के ये विजेता रहे हैं। और नीचे आप देखेंगे इन्ना डैनी लीना कजाकिस्तान की और बेट्रिट बेट्रिज हडाड माया ये ब्राजील की हैं, ये विजेता रही हैं, वो विजेता रही हैं किसमें, ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में। इसी तरह आप देखेंगे इसमें जाएंगे आप लोग फ्रेंच ओपन में तो आप देखेंगे बारबोरा क्रेजिस्कोवा और कैटरीना सेनियाकोवा दोनों चेक गणराज्य के हैं, विजेता है। और नीचे वो विजेता है बे, बेथानी माटेक माटेक सैंडर्स अमेरिका की हैं और ईगा सोइटेक ये पोलैंड की है, ये विजेता है। इसी तरह विंबलडन में आप देखेंगे तो सी सु वी चीनी ताइपे और एलिस मर्टेंस बेल्जियम के हैं, ये विजेता हैं। और नीचे आप देखेंगे वेरोनिका कुदरमेतोवा और एलिना वेस्नीना दोनों रूस के हैं, ये उपविजेता हैं। क्या है, उपविजेता हैं। और इसी तरह आप देखेंगे यूएस ओपन में 2021 में सामंथा स्टोसुर ऑस्ट्रेलिया और झांग सुआई चीन ये विजेता है। कैटी मैकनली और कोको गॉफ दोनों अमेरिका के हैं। इसी तरह मिश्र मिश्रित युगल विजेता देख लीजिए, ये विजेता है इवान डोडिग क्रोएशिया के हैं और क्रिस्टीना मिलाडेनोविक ये फ्रांस के हैं। क्या है, फ्रांस के हैं, ये विजेता है। और नीचे आप देखेंगे जैसन कोवलर और जेमी फोरलिस दोनों ऑस्ट्रेलिया के वो विजेता हैं। इसी तरह आप जाएंगे तो फ्रेंच ओपन में दे देसिरे क्रावजिक अमेरिका के हैं विजेता, जॉय सोलिसबरी यूके के दोनों विजेता हैं। और आप देखेंगे वो विजेता एलिना वेस्नीना असल असलन कराते से दोनों रूस के हैं वो विजेता। इसी तरह से आप विंबलडन में देखेंगे तो नील स्पूपस्की यूके के हैं और दी देसिरे क्रावजिक अमेरिका के विजेता हैं। और आप देखेंगे नीचे जॉय सोल सोलिसबरी और हैरियट डार्क दोनों यूके के उपविजेता हैं। यूएस ओपन में आप देखेंगे जॉय सोलिसबरी यूके के हैं और देसिर देसिर क्राब क्रावजिक अमेरिका के हैं उपविजेता हैं। मार्सेलो एरेवलो अल सल्वाडोर के हैं और जियो लियाना ऑलमोस मेक्सिको के उपविजेता हैं। तो इस तरह से आप लोग जरूर याद रखिएगा, पुरुषों में आप लोग जरूर याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है और खासकर विजेताओं में। तो राफेल नडाल रहे स्पेन के ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में, फ्रेंच ओपन 2021 में नोवाक जोकोविच रहे सर्बिया के, विंबलडन में नोवाक जोकोविच सर्बिया के हैं 2021 में, डैनिल मेदवेदेव ये रूस के हैं 2021 में यूएस ओपन में रहे हैं। और ऑस्ट्रेलियन ओपन में महिलाओं की बात करें तो एस्ले बार्टी ऑस्ट्रेलिया की हैं, फ्रेंच ओपन 2021 में बारबोरा क्रिजिस्कोवा चेक गणराज्य की हैं और विंबलडन में आप देखेंगे एस्ली बार्टी हैं ऑस्ट्रेलिया की और यूएस ओपन में देखेंगे एम्मा राडुकानु है यूके के। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं, बड़ा मुश्किल नहीं होगा, एक दो बार आप लोग आराम से पढ़ेंगे तो मुझे लगता है सब कुछ समझ में आएगा। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 के प्रमुख तत्व। यह रफ यह राफा राफेल नडाल का 21वां ग्रैंड स्लैम एकल खिताब है। इसके साथ ही उन्होंने टेनिस इतिहास में सर्वाधिक ग्रैंड स्लैम पुरुष एकल खिताब जीतने का रिकॉर्ड कायम किया है। और याद रहे कि रोजर फेडरर तथा नोवाक जोकोविच दोनों ने 20 ग्रैंड स्लैम पुरुष एकल खिताब जीत चुके हैं। और नडाल सभी ग्रैंड स्लैम दो बार जीतने वाले टेनिस इतिहास के चौथे, जबकि ओपन युग के दूसरे टेनिस खिलाड़ी बने। इसके पूर्व ओपन युग में यह कारनामा कारनामा जोकोविच सर्बिया ने किया था। एस्ले बार्टी वर्ष 1978 क्रिस ओ नील के बाद पहली ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी हैं जिन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन महिला एकल खिताब जीता है। तो ये भी छोटी बातें हैं। फ्रेंच ओपन 2021 नोवाक नोवाक जोकोविच टेनिस इतिहास में सभी सभी चारों ग्रैंड स्लैम किताबों में से प्रत्येक को न्यूनतम दो बार जीतने वाले पहले खिलाड़ी बन गए। साथ ही वह टेनिस इतिहास में यह कारनामा करने वाले तीसरे पुरुष पुरुष खिलाड़ी बन गए। क्या पुरुष खिलाड़ी? वह उन्नीस सौ उन्नीस सौ इक्यासी में हना मेंडलिकोवा के पश्चात बारबोरा क्रिजिस्कोवा महिला के एकल खिताब किताब किताब खिताब जीतने वाली चेक गणराज्य की पहली महिला खिलाड़ी हैं। साथ ही क्रेजिस्कोवा वर्ष सन 2000 में मैरी पियर्स फ्रांस के बाद फ्रेंच ओपन में महिला एकल एवं युगल दोनों खिताब अपने नाम करने वाली पहली महिला खिलाड़ी हैं।
विम्बलडन ये आप देखेंगे भारतीय मूल के अमेरिकी अब खिलाड़ी समीर बनर्जी ने हम वतन विक्टर लिलोव को पराजित कर जूनियर विम्बलडन में के एकल वर्ग का खिताब जीत लिया है। यूएस ओपन 2021 यह टूर्नामेंट एक का एक सौ इकतालीसवां संस्करण है और डेनिल मेदवेदेव द्वारा विजित यह पहला ग्रैंड स्लैम एकल खिताब है। महिला एकल फाइनल फाइनलिस्ट एम्मा राडुकानो और लेला लेला फर्नांडीज दोनों गैर वरीयता प्राप्त खिलाड़ी थे। ओपन युग में किसी ग्रैंड स्लैम की फाइनल में पहुंचने वाली तथा कोई ग्रैंड कोई ग्रैंड स्लैम जीतने वाली एम्मा पहली क्वालिफाई खिलाड़ी हैं। और 1977 के बाद कोई ग्रैंड स्लैम स्लैम खिलाड़ी खिताब जीतने वाली एम्मा ब्रिटेन की पहली महिला खिलाड़ी बनी है। इससे पहले 1977 में ब्रिटेन की वर्जीनिया वे वेड ने विंबलडन चैंपियन की पहली महिला एकल स्पर्धा का खिताब अपने नाम क्या किया है, अपने नाम किया है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं शीतकालीन ओलंपिक खेल बीजिंग में हुए 2022 में। ये आप देखिए 2020 वाले आए, क्या 2020 वाले आए, लेकिन कोरोना महामारी के कारण नहीं हो पाए थे। इस, इस चौबीसवां संस्करण था और बीजिंग चाइना में हुए हैं। माफ करते, माफी चाहता हूँ। देखिए अब तो 2022 में ओलंपिक खेल की बात हो रही है बीजिंग की, ठीक है, शीतकालीन की हो रही है। और इसमें आप देखेंगे कि 2022 के जो एक कहाँ हुए, चौबीसवां संस्करण है, बीजिंग चाइना में होना हुआ है और चीन मेजबान इसका देश रहा है। मुझे लगा ये ओलंपिक खेल वो आप देख रहे हैं ना, कहाँ के, जापान वाले, जापान में हुए उनकी बात करने लगा था। और 4 से 20 फरवरी 2022 के मध्य हुए हैं। प्रतिभागी इसमें इक्यानवे देशों ने के दल शामिल हुए हैं और आप देखेंगे अट्ठाईस सौ संतानवे एथलीट्स ने भाग लिया है। शुभंकर विंग ड्वेन, ड्वेन एक जायंट पांडा है, इसे इसका शुभंकर रखा गया है। आदर्श वाक्य together for a shared future रखा गया है। तो ये छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछ लेता है कई बार, तो इन्हें भी आप लोगों को याद रखना होगा। और आप देखेंगे चौबीसवें शीतकालीन ओलंपिक खेलों के औपचारिक औपचारिक उद्घाटन की घोषणा चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग द्वारा की गई थी। और बीजिंग पहला शहर है जिसने ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2008 और शीतकालीन ओलंपिक खेल दोनों की मेजबानी की है। और बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक खेलों के उद्घाटन समारोह का मुख्य वन वर्ल्ड वन फैमिली रहा है। चौबीसवें शीतकालीन ओलंपिक में कुल सात खेलों के अंतर्गत पंद्रह विषयों की 109 प्रतियोगिताएं प्रतिस्पर्धाएं आयोजित हुई हैं। इसके इस शीतकालीन ओलंपिक में सात नई प्रतिभाएं बिग एयर फ्रीस्टाइल स्कीइंग महिला एवं पुरुषों के लिए, women's mono monobob mixed team freestyle ski skiing aerials और ski jumping, snowboard cross, mixed team relay, short track speed skating को शामिल क्या है, शामिल किया गया है। हैती एवं सऊदी अरब ने पहली बार शीतकालीन ओलंपिक खेलों में भाग लिया है। और 4 फरवरी 2022 को चौबीसवें शीतकालीन ओलंपिक खेलों का पहला स्वर्ण पदक नॉर्वे की थेरेसी जोहोक को ने जीता था। नॉर्वे की थी, इनके बारे में याद रख सकते हैं, पहला स्वर्ण पदक था।
और पदक तालिका में आप देखेंगे तो नॉर्वे पहले स्थान पर रहा है, सोलह स्वर्ण जीते हैं, आठ रजत जीते हैं, तेरह कांस्य जीते हैं, कुल सैंतीस जीते हैं। जर्मनी दूसरे पर रहा है, बारह स्वर्ण जीते हैं, दस रजत, पाँच कांस्य, सत्ताईस नंबर पर। और चीन आप देखेंगे तीसरे स्थान पर रहा है, जिसने मेजबानी की है वो तीसरे नंबर पर, नौ स्वर्ण, चार रजत, दो कांस्य, टोटल पंद्रह। अमेरिका चौथे नंबर पर आठ स्वर्ण, दस का रजत, सात इसने आप देखेंगे कांस्य जीते, पच्चीस पच्चीसवें नंबर पच्चीस इसने टोटल जीते। स्वीडन आठवें पांचवें नंबर पर रहा है, आठ स्वर्ण इसने, पाँच रजत और पाँच कांस्य के साथ अठारह टोटल जीते हैं। तो इसमें आप देखेंगे किसने शीतकालीन ओलंपिक खेलों में किसने नॉर्वे टॉप पर रहा है, कौन? नॉर्वे। ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, ये 2022 के थे, ठीक है। शीतकालीन खेल, शीतकालीन ओलंपिक खेल एवं भारत की अगर हम लोग स्थिति की बात करें तो चौथी चौबीसवें शीतकालीन ओलंपिक खेल 2022 में भारत की तरफ से आरिफ मोहम्मद खान एकमात्र एथलीट के रूप में शामिल हुए। इनका नाम आप लोग जरूर रही रखिएगा। और वे ही उद्घाटन समारोह में भारत की तरफ से ध्वजवाहक रहे हैं। और ग्यारहवां अवसर था जब भारत ने शीतकालीन ओलंपिक खेलों में प्रतिभाग किया है। और आरिफ मोहम्मद खान ने चौबीसवें शीतकालीन ओलंपिक खेलों में अल्पाइन स्कीइंग की दो प्रतिस्पर्धाओं पुरुष स्लालोम और पुरुष ज्वाइंट स्लालोम में भाग लिया। हालांकि वे कोई भी पदक नहीं जीत सके, खाली हाथ लौटना पड़ा। अगला शीतकालीन ओलंपिक खेल वर्ष वर्ष 2026 में मिलान एवं कोर्टिना कोर्टिना डी एम्पेजो इटली में आयोजित होगा। तो ये भी याद रखिएगा, ये भी पूछ लेता है कई बार। फिर आप देखिए, ये इसकी बात कर रहा था मैं, सोलहवीं ग्रीष्मकालीन कालीन ओलंपिक खेल हुए हैं, ये 2020 के हैं। और आप देखेंगे 2022 में हुए हैं। क्या हुए? 2021 में हुए, माफ़ी चाहता हूँ, 2021 में। गर्मी का असर मुझे लगता है कि पड़ रहा है, अगर गलती कहीं हो जाती है तो आप लोग उसके सुधार के लिख दिया करिएगा, मुझे रोक दिया करिएगा, क्योंकि आजकल गर्मी आप देख रहे हैं ज़्यादा पड़ रही है। सोलहवीं ग्रीष्मकालीन कालीन पैरालंपिक खेलों का आयोजन टोक्यो जापान में संपन्न हुआ है 24 अगस्त 2021 से 5 सितंबर 2021 के मध्य। ये 2020 में होने थे, लेकिन कोरोना महामारी के कारण नहीं हो पाए थे। पैरालंपिक खेलों का आयोजन दूसरी बार करने वाला टोक्यो विश्व का पहला शहर बन गया है। इससे पूर्व उन्नीस सौ चौंसठ में पैरालंपिक खेलों का आयोजन टोक्यो में किया गया था और टोक्यो पैरालंपिक 2020 में विश्व के एक सौ बासठ देशों और एनसीपी के 4403 एथलीटों ने प्रतिभाग किया है। इसमें एक सौ बासठ देशों के खिलाड़ियों ने इसमें भाग लिया है। टोक्यो पैरालंपिक बीस, 2020 में भाग लेने वाले एथलीटों का सबसे बड़ा दल जापान का दो सौ चौवन एथलीट था। तो जापान में हुए हैं तो आप देखें आसानी से लोग वहाँ के खिलाड़ी पहुँच पाए। टोक्यो पैरालंपिक 2020 में 22 खेलों की पाँच सौ उनतालीस स्पर्धाओं को शामिल किया गया है। नौकायन तथा साथ ही साइड फुटबॉल के स्थान पर दो नए खेल बैडमिंटन और ताइक्वांडो क्वांडो को शामिल किया गया है। तो ये भी छोटी बातें हैं लेकिन बड़ी बातें हैं, याद रखिएगा। टोक्यो पैरालंपिक टोक्यो पैरालंपिक 2020 का शुभंकर सुमाइटी है, जिसे चे, चेरी विलो विलोसम की एक प्रसिद्ध प्रजाति सोमियो सिनो से लिया गया है। टोक्यो पैरालंपिक 2020 का आदर्श वाक्य रहा है united by emotion. Tokyo Paralympic 2020 में कुल छियासी देशों ने पदक जीते हैं। कितने? छियासी देशों ने पदक जीते हैं। और टोक्यो पैरालंपिक 2022 का पहला स्वर्ण पदक ऑस्ट्रेलियाई महिला साइकिलिस्ट पाइजे ग्रेको ने जीता है। ये ऑस्ट्रेलिया की थी, ठीक है। टोक्यो पैरालंपिक 2020 के सबसे सफल एथलीट एथलीट मैक्सिम क्राईपाक यूक्रेन के रहे हैं, तो इनका नाम भी आप लोग याद रखना चाहिए मुझे लगता है। और आप देखेंगे क्राईपाक ने तैराकी एस टेन श्रेणी में पाँच स्वर्ण, एक रजत और एक कांस्य पदक सहित कुल सात पदक जीते हैं। और तालक पदक तालिका में शीर्ष पाँच देश देख लीजिए और भारत की स्थिति भी देख लीजिए। टॉप वाले आप लोग दो तीन याद रख सकते हैं, उसके बाद आप लोगों को क्या करना है कि भारत की स्थिति याद रखिए। भारत के बारे में आप लोगों को एक एक पॉइंट मुझे लगता है कि याद रखना चाहिए। रैंक हो गई और देश हो गए, स्वर्ण पदक हो गए और रजत पदक, कांस्य पदक और आप देखेंगे कुल हो गए। चीन, ये आप देखें पहले नंबर पर आया है, ये छियानवे इसने स्वर्ण जीते हैं, साठ आप देखेंगे रजत जीते हैं और इक्यावन कांस्य जीते हैं। टोटल आप देखेंगे दो सौ सात जीते हैं इसने, कितने? दो सौ सात, ठीक है। ग्रेट ब्रिटेन आप देखेंगे तो इकतालीस स्वर्ण जीते हैं, अड़तीस रजत जीते हैं, पैंतालीस कांस्य जीते हैं। उसके बाद आप देखेंगे कि एक सौ चौबीस इसने टोटल जीते हैं। अमेरिका तीसरे नंबर पर आया, सैंतीस स्वर्ण पदक, छत्तीस इसने आप देखेंगे क्या जीते हैं, छत्तीस रजत, इकतीस कांस्य और एक सौ चार टोटल इसने। आरपीसी, ये आप देखेंगे कि रूसी एथलीटों ने पैरालंपिक 2020 में आरपीसी के ध्वज के तले प्रतिभाग किया है। इसमें छत्तीस स्वर्ण, तैंतीस आप देखेंगे रजत हैं और उनचास आप देखेंगे कांस्य और एक सौ अठारह टोटल इसने जीते हैं। नीदरलैंड्स, ये आप देखेंगे कि पच्चीस स्वर्ण, सत्रह रजत और आप देखेंगे सत्रह कांस्य और टोटल उनसठ। भारत ने पाँच स्वर्ण, कितने? पाँच स्वर्ण, आठ रजत, छः कांस्य और टोटल उन्नीस। हम लोगों ने उन्नीस जीते हैं, जिसमें से पाँच आपके स्वर्ण हैं, आठ रजत हैं और छः कांस्य हैं। सबसे बेहतर प्रदर्शन आप लोग कह सकते हैं एक तरह से अपना रहा है इस बार भारत का। अब आप कह सकते हैं वैसे तो चाइना का रहा है। आप देखिए टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भारत, टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भारत की ओर से अब तक के सबसे बड़े चौवन पैरा एथलीट्स के दल ने प्रतिभाग लिया था, चौवन, ठीक है। और इसमें अगर आप देखें तो टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भारत का विजित कुल पदक एक दृष्टि में स्वर्ण पदक, इसमें आप देखेंगे कि अवनी लेखरा निशानेबाजी से जुड़ी हुई हैं और स्पर्धा आर टू महिला दस मीटर एयर राइफल्स स्टैंडिंग में एस एच वन में स्वर्ण पदक सुमित अंतिल ने जीता है, एथलेटिक्स से जुड़े हुए हैं। भाला फेंक एफ सिक्स फोर पुरुष में स्वर्ण पदक मनीष नरवाल ने जीता है निशानेबाजी में। स्वर्ण पदक प्रमोद भगत ने जीता है बैडमिंटन में। स्वर्ण पदक कृष्णा नागर ने जीता है बैडमिंटन में। ये भी आप लोग याद रख सकते हैं अगर रखना हो, वरना ये आप लोगों से डायरेक्ट पूछेगा। रजत भाविना पटेल जीता है, रजत पटेल रजत पदक जीता है भाविना पटेल ने टेबल टेनिस में। तो ये पांच याद रखिए, अवनी लेखरा, सुमित अंतिल और मनीष नरवाल और प्रमोद भगत, कृष्णा नागर, इन्होंने पांच लोगों ने स्वर्ण पदक जीते हैं, स्वर्ण पदक दिलाए हुए हैं, ठीक है। और रजत पदक निषाद कुमार एथलेटिक्स एथलेटिक्स हैं। रजत योगेश कठुनिया, इन्होंने एथलेटिक्स से जुड़े हुए हैं। रजत देवेंद्र झाझरिया ने भी एथलेटिक्स से जुड़े हुए हैं भाला फेंक में, ठीक है। और रजत मरियप्पन थंगावेलु एथलेटिक्स हैं ऊंची कूद में। रजत प्रवीण कुमार ने एथलेटिक्स हैं ऊंची कूद में। रजत सिंहराज अधाना निशानेबाजी में। ए रजत पदक सुहास एल वाई ने बैडमिंटन में। कांस सुंदर सिंह गुर्जर एथलेटिक्स हैं और भाला फेंक में इन्होंने। कांस ए सिंहराज अधाना निशानेबाजी में। कांस शरद कुमार ने एथलेटिक्स ऊंची कूद में। कांस कांस पदक आप देखेंगे अवनी ले, लेखरा निशानेबाजी में। कांस पदक हरविंदर सिंह तीरंदाजी में। कांस पदक मनोज सरकार ने बैडमिंटन में। तो ये आप लोग याद रखिए, जो जो आपको याद रख सकता है हो सकता है करिएगा, और वरना एक बार आप लोग एक दो बार देखेंगे तो मुझे लगता है काफ़ी याद बना रहेगा। भाला फेंक भाला फेंक एथलीट टे, टेक चंद टोक्यो ओलंपिक खेलों के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल के भाग बने। और अवनी लेखरा पैरा निशानेबाजी निशानेबाज टोक्यो पैरालंपिक के समापन समारोह में भारतीय दल की ध्वजवाहक थी। हरविंदर सिंह पंजाब और विवेक चिकारा उत्तर प्रदेश टोक्यो पैरालंपिक में क्वालिफाई करने वाले देश के पहले पुरुष तीरंदाज हैं, बने हैं। प्राची यादव भारत की प्रथम पैरा कैनोइस्ट हैं जिन्होंने टोक्यो पैरालंपिक में प्रतिभाग करते हुए हेतु अर्हता प्राप्त की। गौतम बुद्ध नगर नोएडा के जिलाधिकारी सुहास एल वाई देश के पहले प्रशासनिक अधिकारी हैं जिन्होंने पैरालंपिक खेलों में भारत का प्रतिनिधित्व किया है। आप समझ रहे हैं कि काम भी अपनी सर्विस भी कर रहे हैं और खेलों में भी भाग ले रहे हैं। पावर लिफ्टिंग में महिलाओं की 50 किलोग्राम स्पर्धा में सकीना खातून पैरालंपिक खेलों में प्रतिभाग करने वाली पहली भारतीय महिला पावर लिफ्टर बनी है। टोक्यो पैरालंपिक में अवनी लेखरा ने महिलाओं की 10 metre air rifle standing H S S H एक स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। यह टोक्यो पैरालंपिक में भारत द्वारा जीत जीता गया पहला स्वर्ण पदक था। साथ ही अवनी पैरालंपिक खेलों के इतिहास में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बनी है।
तो ये भी याद रखिए। अवनी ने आर टू महिला दस metre air rifles S H one वर्ग में दो सौ उनचास दशमलव छः अंकों के साथ नया पैरालंपिक रिकॉर्ड बनाया और इस रिकॉर्ड की बराबरी की है। अवनी ने आर एट महिला पचास metre rifle three position S H one स्पर्धा में कांस्य पदक भी जीता है। इस पदक के साथ अवनी पैरालंपिक खेलों के लिए के किसी एक संस्करण में दो व्यक्तिगत पदक जीतने वाली पहली भारतीय हैं। चलिए अब देख लीजिए बारहवीं ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल, इनके बारे में भी जान लीजिए। तो बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन जापान की राजधानी टोक्यो में हुआ है। ते, तेईस जुलाई से आठ अगस्त 2021 के मध्य हुआ है। और टोक्यो एशिया का प्रथम शहर है जिसने उन्नीस सौ चौंसठ और सन 2020 में कुल मिलाकर दो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की मेजबानी की है। और बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों के औपचारिक उद्घाटन की घोषणा जापान सम्राट नारुहितो ने द्वारा की गई थी। और जापान की महिला टेनिस खिलाड़ी नाओमी ओसाका द्वारा टोक्यो ओलंपिक 2020 के उद्घाटन समारोह के दौरान ओलंपिक कोल्ड्रन ड्रन को प्रज्वलित किया है। यूनाइटेड वाई इमोशन बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक ओलंपिक खेलों के उद्घाटन समारोह का मुख्य विषय था। तो इसके इनके विषय भी याद रखा करिए, कई बार क्या रहता है कि विषय के बारे में पूछ लेता है, तो विषय पर भी एक आप लोग सामान्य समझ रखा करिएगा। Hope lights our a a way Tokyo Olympic खेल दो हज़ार दो हज़ार बीस हेतु मार्शल मसाल रिले का आदर्श वाक्य वाक्य था। ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2020 का शुभंकर मिरा इतोवा रहा है, मिरा इतोवा रहा है। और मिरा इतोवा नामक नाम जापानी शब्द मिराई अर्थ भविष्य तथा तोवा अनंत काल पर आधारित है। और आप देखेंगे जुलाई 2021 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने ओलंपिक के आदर्श वाक्य में ऐतिहासिक परिवर्तन किया और ओलंपिक का नया आदर्श वाक्य ए सिटियस और एल अल्टवस और फोर्टियस कम्युनिटर अंग्रेजी में फास्टर हायर और स्ट्रॉन्गर टुगेदर रखा गया है। और आप देखेंगे बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में कुल तैंतीस खेलों की तीन सौ उनतालीस प्रतिस्पर्धाएं संपन्न हुई हैं। कितने? तीन सौ उनतालीस। ये छोटी बात नहीं है, बड़ी बात है। और इस ओलंपिक में चार नए खेलों कराटे, स्केटबोर्ड, सर्फिंग और स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग को शामिल किया गया है। और बेसबॉल, सॉफ्टबॉल को 2008 के बाद पुनः 2020 में सम्मिलित किया गया है। और बत्तीसवें ओलंपिक खेलों में रूस को डोपिंग के कारण प्रतिबंधित कर दिया गया था और अतः रूसी संघ के एथलेटिक्स ने टोक्यो 2020 में में आरओसी के बैनर तले प्रतिभाग किया है।
और बत्तीसवें ओलंपिक खेलों में कुल 205 देशों, राष्ट्रीय ओलंपिक समितियों तथा एक आईओसी शरणार्थी ओलंपिक टीम ने भाग लिया है इसमें। और टोक्यो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2020 में कुल मिलाकर ग्यारह हज़ार दो सौ उनसठ एथलीट्स प्रतिभाग किया है इन्होंने। टोक्यो 2020 में प्रतिभाग करने वाली सबसे कम उम्र की एथलीट हेंद जाजा, आयु इनकी बारह वर्ष की थी, सबसे कम टेबल टेनिस सीरिया की थी। और टोक्यो 2020 में प्रतिभाग करने वाली सबसे उम्रदराज एथलीट मैरी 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 हन्ना, आयु इनकी छियासठ वर्ष थी, घुड़सवारी से संबंधित ऑस्ट्रेलिया की थी। आप समझ रहे हैं। टोक्यो 2020 में कोई पदक, रजत पदक जीतने वाली सबसे युवा एथलीट कोको कोकोना हेराकी बारह वर्ष की थी, जापान स्केट बोर्डिंग में इन्होंने जीता है। टोक्यो 2020 में कोई पदक पदक जीतने वाले सर्वाधिक आयु के एथलीट एंडी हुए हैं, ऑस्ट्रेलिया के हैं, इनकी घुड़सवारी में जीता है, बासठ साल के हैं। कितना? बासठ साल के। वर्ल्ड्स बी शेयर टोक्यो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2020 के समापन समारोह का केंद्रीय विषय रहा है। ऑस्ट्रेलिया महिला तैराक एम्मा मैक्कियोन चार स्वर्ण चार तीन कांस्य पदक के साथ सर्वाधिक पदक जीतने वाले प्रतिभागी बने हैं। और आप देखेंगे, क्या देखेंगे कि टोक्यो 2020 में सर्वाधिक स्वर्ण पदक विजेता एथलीट क्लेब डेरसेल पांच स्वर्ण अमेरिका तैराकी ने जीते। टोक्यो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2020 में शीर्ष दस पदक प्राप्त करता देश एवं भारत की स्थिति अगर आप देखें तो संयुक्त राज्य अमेरिका टॉप पर रहा है। इसने आप देखेंगे उनतालीस तो स्वर्ण पदक जीते हैं, इकतालीस रजत पदक जीते हैं और तैंतीस कांस्य पदक जीते हैं, टोटल एक सौ तेरह जीते हैं। चाइना आप देखेंगे दूसरे नंबर पर है, अड़तीस स्वर्ण पदक जीते हैं, बत्तीस इसने रजत जीते हैं, अठारह आपके कांस्य पदक जीते हैं और टोटल अठासी जीते हैं। जापान देखेंगे सत्ताईस इसने स्वर्ण जीते हैं, चौदह आप देखेंगे रजत जीते हैं, सत्रह कांस्य जीते हैं, टोटल अंठावन जीते हैं। और बाकी आप लोगों को देखना है तो देख लीजिए, मुझे नहीं लगता है कि पूछा जाएगा, भारत की स्थिति जरूर पूछी जा सकती है। आरओसी को देख लीजिए, बत्तीस स्वर्ण और अट्ठाईस आप देखेंगे इसके रजत हैं और तेईस आपके टोटल कांस्य हैं और टोटल छियालीस हैं। ठीक है, माफ करिए टोटल इकहत्तर हैं। कितने? इकहत्तर हैं। तो ये भी आप लोग याद रखिए। और आरओसी मतलब रूसी संघ के एथलीट एथलीट्स ने टोक्यो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2020 में आरओसी के बैनर तले प्रतिभाग किया है। भारत की स्थिति देखिए, एक स्वर्ण दो रजत और चार का टोटल सात जीते हैं हमने। और टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत भारत को सात पदकों, एक स्वर्ण दो रजत और चार कांस्य के साथ अड़तालीसवें स्थान पर आया। हमारा हमारी स्थिति क्या है? अड़तालीसवें नंबर पर आया। तो आप समझ सकते हैं इसमें टॉप पर कौन रहा है? अमेरिका रहा है। चाइना हमारा पड़ोसी दूसरे नंबर पर रहा है।
और एक बात देखिए, पिछड़ने का एक और कारण है, जितना आप देखिए ये देश अपने यहाँ के खिलाड़ियों को सुविधाएं उपलब्ध कराते हैं उतना हमारे देश में नहीं है। आप देखिए इस तरह का खेल से जुड़ी हुई क्षेत्र के लिए कोई आप देखिए अब दिया जा रहा है ध्यान। टोक्यो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2020 में भारत, टोक्यो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2020 में भारत भारत ने अब तक के सबसे बड़े एथलीट दल 127 यानी कि छप्पन महिलाएं और इकहत्तर पुरुषों के साथ प्रतिभाग किया है। टोक्यो 2020 में भारत के chef de mission Birendra Prasad Vaishya Vaishya और टोक्यो 2022 में भारत के उप chef de mission Prem Kumar Verma. Tokyo ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2020 में भारत ने 18 खेलों की उन्यास उनहत्तर स्पर्धाओं में प्रतिभाग भाग लिया है। बत्तीसवें बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों के उद्घाटन समारोह में भारत की तरफ से महिला मुक्केबाज एमसी मौरी मैरी कॉम और भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान मनप्रीत सिंह ध्वजवाहक रहे हैं। और बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन बत्तीसवें ग्रीष्म ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों के समापन समारोह में बजरंग पूनिया भारतीय दल के ध्वजवाहक थे। और टोक्यो ओलंपिक 2020 में पुरुषों की भाला फेंक स्पर्धा में भारत के नीरज चोपड़ा ने दूसरे प्रयास में सत्तासी दशमलव अंठावन मीटर दूरी तय तक भाला फेंक कर स्वर्ण पदक जीता है। क्या जीता है? स्वर्ण पदक जीता है। नीरज चोपड़ा काफी नाम भी रहा है, चर्चा में भी रहे हैं, कई पुरस्कार दिए गए हैं। फिर ओलंपिक खेलों में ट्रैक एंड फील्ड स्पर्धाओं में भारत द्वारा जीता गया पहला स्वर्ण पदक है। आईओसी के अनुसार नॉर्मन प्रिचार्ड के बाद एथलेटिक्स में कोई ओलंपिक जीतने वाले नीरज दूसरे भारतीय पुरुष हैं। साइखोम मीराबाई चानू ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों में महिला वर्ग में भारोत्तोलन में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय बनी है। मीराबाई चानू ने आप देखेंगे कि उनचास किलोग्राम भार वर्ग में कुल 202 किलोग्राम वजन उठाकर रजत पदक जीता है। और बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों में फ्री स्टाइल कुश्ती में पुरुषों के संतावन किलोग्राम भार वर्ग में भारत के रवि कुमार दहिया ने रजत पदक जीता है। सुशील कुमार के बाद ओलंपिक खेलों में कुश्ती में रजत पदक जीतने वाले रवि कुमार दहिया दूसरे भारतीय पुरुष पहलवान हैं। असम की लवलीना बोरगोहेन ने महिला मुक्केबाजी में चौंसठ से उनहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में भारत के लिए कांस्य पदक कांस्य पदक जीता पदक जीता है। हैदराबाद की पीवी सिंधु ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में बैडमिंटन की महिला एकल स्पर्धा में चीनी खिलाड़ी की ही बिंग जियाओ को पराजित कर कांस्य पदक जीता है। सुशील कुमार पहलवान के उपरांत ग्रीष्मकालीन ओलंपिक के दो अलग अलग संस्करणों में व्यक्तिगत स्पर्धा में पदक जीतने वाली पीवी सिंधु दूसरी भारतीय एवं प्रथम भारतीय महिला ओलंपियन बनी है। सुशील कुमार आप सभी जानते हैं अब उनका क्या हाल है। बजरंग पुनिया ने पुरुष फ्री स्टाइल कुश्ती के पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग में कजाकिस्तान के दौलत न्याज न्याज बेकेओ को पराजित कर कांस्य पदक जीता है। और आप लोगों से इसलिए कहता हूँ, पावर मिलना बड़ी बात नहीं होती, पावर को संभाल के रख पाना बड़ी बात होती है। साथ ही बजरंग कोई ओलंपिक पदक जीतने वाले छठे भारतीय पहलवान बने हैं।
और भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में जर्मनी को चार पाँच चार से पराजित कर कांस्य पदक जीता है। पिछले इकतालीस वर्षों में भारतीय पुरुष हॉकी टीम द्वारा जीता गया यह पहला ओलंपिक पदक है। इसके पूर्व भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने मास्को ओलंपिक दो उन्नीस सौ अस्सी में पदक जीता था, स्वर्ण पदक, समझ रहे हैं। और ग्रीष्म का ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों के इतिहास में टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारतीय महिला हॉकी टीम ने पहली बार सेमीफाइनल में प्रवेश किया है। महिला गोल्फ में अदिति अशोक चौथे स्थान पर रही, जो किसी भी भारतीय गोल्फर का ओलंपिक में अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन रहा है। अदिति अशोक। ये आगामी खेल आयोजन है, इनके बारे में आप लोग याद रखिएगा। ये क्रिकेट ये स्थल जहां होना है। आठवां आईसीसी महिला ट्वेंटी ट्वेंटी विश्व कप 2023 ये दक्षिण अफ्रीका में। तेरहवां पुरुष आईसीसी एक दिवसीय क्रिकेट क्लब विश्व कप 2023 ये भारत में होगा। आठवां पुरुष आईसीसी ट्वेंटी बीसवां विश्व कप ये ट्वेंटी ट्वेंटी विश्व कप 2022 का ऑस्ट्रेलिया में। कहाँ? ऑस्ट्रेलिया में। और आप देखेंगे कहाँ? ऑस्ट्रेलिया में। T twenty T twenty Asia cup 2022 Sri Lanka में। एशिया कप 2023 एक दिवसीय पाकिस्तान में। नौवां पुरुष टी ट्वेंटी विश्व क्रिकेट विश्व कप 2024 वेस्ट इंडीज और संयुक्त राज्य अमेरिका में। चैंपियन ट्रॉफी 2025 पाकिस्तान में। पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2026 में भारत और श्रीलंका में। एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2027 में दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नामीबिया में। पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2028 ये ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में होगा, ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में। चैंपियंस ट्रॉफी 2029 ये भारत में, इंडिया में। और ये भी याद रख सकते हैं आप लोग, रखना चाहिए, मुझे लगता है कि छोटी छोटी बातें हैं। और पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 इंग्लैंड, वेल्स, आयरलैंड और स्कॉटलैंड में। एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2031 भारत एवं बांग्लादेश में। कहाँ? भारत और बांग्लादेश में। फुटबॉल हो गए, ये फीफा यू मतलब अंडर ट्वेंटी पुरुष कप 2023 इंडोनेशिया में। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 भारत में। अंडर फीफा अंडर 17 पुरुष कप 17 ये आप देखेंगे 23 में पेरू में होगा। कहाँ होगा? पेरू में। बाईसवां फीफा फुटबॉल विश्व कप कतर में होगा। कहाँ होगा? कतर में 2022 में। फीफा महिला विश्व कप 2023 ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में। तेईसवां फीफा फुटबॉल विश्व कप 2026 में कनाडा कनाडा मैक्सिको अमेरिका में। हॉकी के देख लीजिए, पंद्रहवां पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 में भारत में। पंद्रहवां महिला हॉकी विश्व कप 2022 में स्पेन और नीदरलैंड्स में। ये कुछ देख लीजिए, उनतालीसवां राष्ट्रीय खेल 2022 में मेघालय में। और आप देखेंगे बाईसवें राष्ट्रमंडल खेल 2022 में बर्मिंघम ब्रिटेन में। तैंतीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2024 में पेरिस फ्रांस में। चौंतीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2028 में लॉस एंजल्स अमेरिका में। पैंतीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2032 में होंगे ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में होंगे। और बीसवें एशियाई खेल 2026 में नगोया जापान में होंगे। इक्कीसवें एशियाई खेल 2030 में होंगे दोहा कतर में। बाईसवें एशियाई खेल 2034 में होंगे रियाद सऊदी अरब में। चौदहवें दक्षिण एशियाई खेल 2023 में पाकिस्तान में होंगे।
रग्बी पुरुष विश्व कप ये फ्रांस में होंगे 2023 में। ए आई बी ए विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 ताशकंद उज्बेकिस्तान में होंगे। और 19वीं विश्व एक्वेटिक्स चैंपियनशिप 2022 हंगरी में होंगे। विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप ये 2026 में भारत में होंगे। सुधीर रमन कप, सुधीर रमन कप 2023 ये चाइना में होंगे। कहाँ? चाइना में, हमारा पड़ोसी है ना। प्रमुख मैराथन परिणाम देख लीजिए 2021-22 के। ये मैराथन रेस हो गई, पुरुष विजेता हो गए, महिला विजेता हो गए, तो इनके बारे में भी याद रखिए। बोस्टन मैराथन 2022 इवांस चेवे, चेवेट केन्या के हैं विजेता और महिला विजेता में पेरेस जैफ चिरचिर ये केन्या की। ढाका मैराथन 2022 ये बेसेंट किपसांग रोना केन्या के और मुलिये दिक्केवो इथोपिया की थी। पेरिस मैराथन 2022 डेसो गोल गेल्स गेल गेल मिसा इथोपिया के और जोडिथ जेप्टम केन्या की थी ये। कहाँ की? केन्या की। और आप देखेंगे कि बर्लिन हाफ मैराथन 2022 एलेक्स केवेट केन्या के थे और शीला केप रोटिच इस केन्या की थी। वेना सिटी मैराथन 2022 कॉसमास मटोलो म्यूटिटी ये केन्या की और विवियन चे चेपकिरुई केन्या की। शिकागो मैराथन 2021 सैफू तुरा एब्डवाक इथोपिया की, विवियन चेपकिरोई केन्या की। लंदन मैराथन ये आप देखेंगे कि 2021 से सिसे लेम्बा इथोपिया की और जोए सिलिन जैब कोसगेई केन्या के। वेलेंसिया मैराथन 2021 लॉ, लॉरेंस चेरोनो केन्या की और नैन्सी जेलागट केन्या की, केन्या की थी ये। तो ये आप लोग याद रख सकते हैं, क्या करें याद रखना है। मैराथन रेस भारतीय पुरुष विजेता, भारतीय महिला विजेता। A F L I New Delhi marathon 2022 Nitendra Singh Rawat ये भारतीय पुरुष विजेता रहे हैं, ज्योति गावटे महिला विजेता हैं। कोलकाता मैराथन 2022 रूपन देवनाथ विजेता और तमाली बसु बासु ये भी विजेता महिला वर्ग में। इंदिरा क्या इंदिरा मैराथन 2021 प्रयागराज ए बी विलियप्पा पुरुष में और निर्माबेन भरत जी ठाकुर ये महिला विजेता रही हैं। ठीक है, अब टेनिस के बारे में जान लेते हैं। चलिए टोक्यो ओलंपिक 2020 में टेनिस प्रतियोगिता परिणाम देख लीजिए। पुरुष एकल स्वर्ण पदक अलेक्जेंडर ज्वेरेव जर्मनी के थे और रजत पदक कारेन खचानो खाचानो आरओसी के, कांस्य पदक पाब्लो कारेनो बुस्ता स्पेन के। इस तरह के ही नाम रहेंगे, आप लोगों को एक दो बार पढ़ना है और निकल जाना है, ज़्यादा दिमाग मत लगाइएगा। ठीक है, महिला एकल में देखें, महिला एकल में स्वर्ण पदक ए बेलिंडा बेंसिस स्विट्जरलैंड के और आप देखेंगे रजत पदक मार्केटा मार्केटा बोंड्रोउसोवा चेक गणराज्य के, कांस्य पदक एलिना सोएतोलिना यूक्रेन के। पुरुष एकल में आप देखेंगे स्वर्ण पदक निकोल मैक निकोल मैक्टिक और मैट पाविक दोनों क्रोएशिया के। रजत पदक मारिन सिलिक और इवान डोडिग दोनों क्रोएशिया के। महिला युगल में आप देखेंगे स्वर्ण पदक बारबोरा बारबोरा केजिस्कोवा और कैटरीना सिनियाकोवा दोनों चेक गणराज्य के। रजत पदक बेलिंडा बेंसिस और विक्टोरिया गोलोविक दोनों स्विट्जरलैंड के। मिश्रित युगल स्वर्ण पदक अनास्तासिया पावल्यूचेंकोवा और आंद्रे रूबलेव दोनों आरओसी के। रजत पदक एलिना वेस्निना और असलन करातेसेव दोनों आरओसी के। तो ये भी याद रखिए। एटीपी कप, ये क्या है? एटीपी कप 2022 ये तीसरा संस्करण सिडनी ऑस्ट्रेलिया में संपन्न हुआ है 1 से 9 जनवरी 2022 के मध्य। प्रतियोगिता परिणाम विजेता कनाडा रहा है, उपविजेता स्पेन रहा है। एटीपी अवार्ड्स 2021 यह एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल द्वारा एक सत्र में खिलाड़ियों खिलाड़ियों के द्वारा किए गए प्रदर्शन के आधार पर दिए जाने वाला पुरस्कार। इसकी घोषणा 17 दिसंबर 2021 को की गई। और पुरस्कार की श्रेणी में अगर विजेता देखें अगर आप लोग, तो इसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा क्या, ये ऊपर आप देखेंगे ए श्रेणी एटीपी नंबर एक खिलाड़ी नोवाक जोकोविच सातवीं बार सर्बिया के हैं। एटीपी नंबर एक जोड़ी युगल में निकोल मैक्टिक और मैट पाविक क्रोएशिया के हैं। Comeback player of the year Mackenzie McDonald America के हैं। Most improved player of the year Aslan Karatsev रूस के हैं। Newcomer of newcomer of the year Jenson Brooksby America के। Stephen Edberg sportsmanship award Rafael Nadal Spain के हैं। आर्थर एस ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड ये मार्कस आप देखें डैनियल न्यूजीलैंड के हैं। फ्रेंच फेवरेट अवार्ड एकल में रोजर फेडरर स्विट्जरलैंड के हैं। फ्रेंच फेवरेट अवार्ड युगल में पेरे ह्यूजेस और हर्बर्ट निकोलस माहूद दोनों फ्रांस के हैं। कहाँ के हैं? फ्रांस के हैं। Coach of the year Facundo Lugones Argentina के हैं। Ron Buckman media excellence award ये प्रज्वल हेगड़े भारत के हैं। कहाँ के? भारत के हैं। क्रिकेट में देख लीजिए विजडन क्रिकेटर्स अल्मानेक ये 2022 एक सौ उनसठवां संस्करण जारी किया गया 21 अप्रैल 2022 को। विजडन क्रिकेटर्स अल्मानेक के अल्मानेक के एक सौ उनसठवें संस्करण के आवरण पृष्ठ पर जो रूट इंग्लैंड को स्थान प्रदान किया गया है। इंग्लैंड के जो रूट को इस बार वर्ष का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर 2021 के लिए चुना गया है।
दक्षिण अफ्रीका की लिजेल ली को वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर 2021 चुना गया है। और पाकिस्तान के मोहम्मद रिजवान को वर्ष 2000 वर्ष का सर्वश्रेष्ठ टी ट्वेंटी क्रिकेटर चुना गया है। पांच क्रिकेटर जसप्रीत बुमराह भारत के हैं, डेवन कॉनवे ए न्यूजीलैंड के, रोहित शर्मा भारत के, ओली रॉबिन्सन इंग्लैंड के और डेन वान नाइकर्क ये दक्षिण अफ्रीका को Wisden cricketer of the year चुना गया है। तो इसमें भारत के रोहित शर्मा है, जसप्रीत बुमराह भी हैं, ठीक है। एक टेनिस प्रतियोगिता 2022 पुरुष एकल विजेता हो गए, महिला एकल विजेता, ए विजेता ओ विजेता यही आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इन दोनों के बारे में छोटी छोटी जानकारी याद रखिएगा। मेलबर्न समरसेट, इसमें राफेल नडाल स्पेन के विजेता रहे हैं और विजेता मैक्सिम क्रेसी अमेरिका के हैं। और महिला में देखें तो सिमोना हालेप रोमानिया के विजेता हैं और विजेता बेरो वेरोनिका कुदेरमेतोवा रूस के हैं। विजेता जरूर आप लोगों को हर हाल में याद रखना होगा। Adelaide international first Gael Monfils France के विजेता हैं, कारेन, कारेन खा, खाचानोव रूस के हैं उपविजेता। महिलाओं में देखें तो एस्ले बार्टी ऑस्ट्रेलिया की हैं विजेता, एलिना रिबाकिना कजाकिस्तान की उपविजेता। Dubai duty free tennis championship Andrey Rublev ये रूस के विजेता हैं, जेरी वेसेली चेक गणराज्य के उपविजेता। महिलाओं में जेलेना ओस्टापेंको लाटविया की उपविजेता, वेरो वेरोनिका कुदेरमेतोवा ये रूस की उपविजेता। एबियर्टी मैक्स मैक्सकानो राफेल नडाल स्पेन के विजेता, कैमरून नोरी ग्रेट ब्रिटेन के उपविजेता। कतर टोटल टोटल ओपन, इसमें महिला विजेताओं की देखें अगर आप लोग तो आप देखेंगे कि एगा स्विटेक पोलैंड की विजेता, एनेट कोंटावीट एस्टोनिया की ये उपविजेता, ठीक है। Rio Open Carlos Alcaraz Spain के विजेता, डिएगो स्वार्ट्जमैन अर्जेंटीना के उपविजेता, ठीक है। सेंट पीटर्सबर्ग लेडी ट्रॉफी, इसमें महिलाओं में आप देखें तो एनेट कोंटावीट एस्टोनिया के विजेता है, मारिया सक्कारी ग्रीन की है, ग्रीस की है, वो विजेता है महिलाओं में। BNP Paribas Open Taylor Fritz America के हैं विजेता पुरुषों में, राफेल नडाल स्पेन के उपविजेता। महिलाओं में ईगा स्विटेक पोलैंड की विजेता है और आप देखें मारिया सक्कारी ग्रीस की उपविजेता है। सर्बिया ओपन में आंद्रे रूबलेव रूस के विजेता हैं और नोवाक जोकोविच सर्बिया के उपविजेता है। बार्सिलोना ओपन, तो इसमें आप देखेंगे कि कार्लोस अल्काराज स्पेन के विजेता है, पा, पाब्लो कार्रेनो बोस्ता स्पेन के उपविजेता है। क्या है? उपविजेता है, तो ये भी याद रखिएगा। Monte Carlo Masters Stefanos Tsitsipas ये देखें ग्रीस के विजेता, एले एलेजेंडारो डेवी डेविडोविच फोकिना स्पेन के। कतर ओपन रॉबर्टो बाओ बाउतिस्ता आकुत स्पेन के, निकोलोज वासिल सिवली ये आप देखेंगे जॉर्जिया के उपविजेता। मोतुआ Madrid Open Carlos Alcaraz Spain के विजेता, अलेक्जेंडर जेवरेव जर्मनी के उपविजेता। महिलाओं में देखें तो ओन्स जावे और ट्यूनिसिया की विजेता महिलाओं और उपविजेता जेसिका पेगुला यूएसए की हैं। स्टुअर्ट ओपन ईगा स्विटेक महिलाओं की बात हो रही, पोलैंड विजेता, एरिना सबालेंका बेलारूस की उपविजेता। चार्ल्सटन ओपन बिलिंडा बेसिन बेंसिस ये स्विट्जरलैंड की विजेता, ओन्स जावेउर ये ट्यूनिसिया की उपविजेता महिलाओं में। एक दो बार पढ़िएगा निकल जाएगा, बड़े बड़ा खतरनाक रहता है इनमें, किन्हें किन्हें याद रखें। ये प्रॉब्लम आपकी ही नहीं रहती, हर किसी की आप देखिए प्रॉब्लम है कि याद नहीं होता है, ये नहीं होता है, वो नहीं होता है, लेकिन क्या कर सकते हैं, आप सभी जानते हैं क्या है, आप सभी जानते हैं क्या हाल रहता है, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के नए नियम देख लीजिए, क्या कह रहे हैं नए नियम, ये आप देखेंगे मार्च 2022 में घोषित किए गए हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद क्रिकेट के नए नियमों को लॉस लॉर्ड्स स्थित मैरीलबोन क्रिकेट क्लब के सुझावों के आधार पर लागू करती है। ये परिवर्तन 1 अक्टूबर 2022 से लागू होंगे। कब से? 2022 से 1 अक्टूबर। मांकडिंग को अब अनुचित खेल से हटाकर रन आउट की श्रेणी में स्थानांतरित कर दिया गया है। मांकडिंग अब खेल भावना के विपरीत नहीं माना जाएगा। यदि कोई बल्लेबाज कैच आउट हो जाता है तो नया बल्लेबाज अगली गेंद का सामना करने के लिए स्ट्राइक पर आएगा, बशर्ते कि वह ओवर की आखिरी गेंद ना रही हो। क्या ओवर की आखिरी गेंद ना रही हो। गेंद पर थूक लगाने पर बैन, ऐसा करने पर अब इसे गेंद के साथ छेड़छाड़ माना जाएगा। अब रिप्लेस किए गए खिलाड़ी को उसी रूप में लाया जाएगा, मतलब गेंदबाज की जगह गेंदबाज और बल्लेबाज की जगह बल्लेबाज लाया जाएगा। फिर आप देखेंगे बारहवां आईसीसी बारहवां आईसीसी एक दिवसीय महिला विश्व कप 2022 ये न्यूजीलैंड में हुआ है, 5 मार्च से 3 अप्रैल 2022 के मध्य। ये परिणाम रहे, विजेता ऑस्ट्रेलिया रहे, रिकॉर्ड सातवीं बार, उपविजेता इंग्लैंड रहा है। व्यक्तिगत पुरस्कार देखें तो player of the tournament Alyssa Healy को टूर्नामेंट में सर्वाधिक 509 रन ऑस्ट्रेलिया ने बनाए हैं, ये ऑस्ट्रेलिया की थी। टूर्नामेंट में सर्वाधिक विकेट सोफी एक्लेस्टोन इंग्लैंड को 9 मैच में, आप देखेंगे कितने, 9 मैच में 21 विकेट लिए। भारतीय महिला टीम अपने 7 लीग मैचों में से मैं मैचों में से 4 में हराकर विश्व कप से बाहर हो गई है। प्रतियोगिता में भारतीय टीम की कप्तान मिताली राज, आप सभी जानते होंगे मिताली राज थी। मिताली अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के 6 विश्व कपों में प्रतिभाग करने वाली पहली महिला क्रिकेटर हैं। फिर आप देखेंगे श्रीलंका क्रिकेट टीम का भारत दौरा हुआ था 2021-22। ये श्रीलंका क्रिकेट टीम का भारत दौरा संपन्न हुआ 24 फरवरी से 16 मार्च 2022 के मध्य। इसमें क्या रहा है, इस दौरान आप देखेंगे दोनों देशों के मध्य तीन अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी और दो टेस्ट मैचों की श्रृंखला आयोजित की गई थी। और आप देखेंगे टी ट्वेंटी श्रृंखला 24 से 27 फरवरी 2022 के मध्य चली। विजेता भारत रहा है तीन जीरो से। Man of the series Shreyas Iyer को मिला है। भारत के सर्व श्रृंखला में सर्वाधिक रन श्रेयस अय्यर ने 204 रन बनाए थे। कितने? 204 रन। तीसरी टी ट्वेंटी मैच जीतने के साथ ही टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैचों में भारत ने भारत ने लगातार 12 जीत दर्ज करने का रिकॉर्ड अपने नाम किया है। क्या अपने नाम किया है? तो ये भी है। भारत के अतिरिक्त और रोमानिया और अफगानिस्तान ने भी टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैचों में सर्वाधिक, आप देखेंगे कि बारह सर्वाधिक मैचों में लगातार बारह जीत दर्ज की है। टी ट्वेंटी श्रृंखला का तीसरा मैच रोहित शर्मा रोहित शर्मा भारत के कैरियर क्या 125 बार टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच था। वे विश्व में सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले क्रिकेटर क्रिकेटर बन गए हैं। इससे पूर्व यह रिकॉर्ड पाकिस्तान के शोएब मलिक का 124 मैच के नाम था। दो टेस्ट मैचों की श्रृंखला भी भारतीय टीम ने क्लीन स्वीप करते हुए अपने नाम की है। प्लेयर ऑफ द सीरीज इसमें ऋषभ पंत को मिला है जो भारत के हैं। ऋषभ टेस्ट श्रृंखला में player of the series award जीतने वाले पहले भारतीय विकेट कीपर बल्लेबाज बने हैं। और याद रहे ऑस्ट्रेलिया के एडम गिलक्रिस्ट ने टेस्ट क्रिकेट में यह अवार्ड तीन बार जीता था। टेस्ट श्रृंखला के पहले मैच में भारत की ओर से रोहित शर्मा ने कप्तानी की है। बतौर कप्तान उनका पहला टेस्ट मैच था। और टेस्ट श्रृंखला का पहला मैच विराट कोहली का सौवां टेस्ट मैच था। विराट ने इस मैच में टेस्ट क्रिकेट में अपने 8000 रन भी पूरे कर लिए हैं। फिर आप देखेंगे वेस्ट इंडीज क्रिकेट टीम का भारत दौरा हुआ था और इस West Indies cricket team cricket team का भारत दौरा संपन्न हुआ छह से 20 फरवरी 2022 के मध्य। इस दौरे में पर दोनों देशों के मध्य आप देखेंगे तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्या तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय एवं टी थ्री टी ट्वेंटी मैचों का आयोजन हुआ है। और एक दिवसीय श्रृंखला इसमें भारत श्रृंखला में तीन जीरो से विजयी रहा है। Man of the series Prasidh Krishna को मिला है ये भारत के। और श्रृंखला में सर्वाधिक रन सूर्य कुमार यादव को भारत के हैं 104 रन। श्रृंखला में सर्वाधिक विकेट प्रसिद्ध कृष्णा को नौ विकेट इन्होंने कितने ना नौ। और अहमदाबाद में खेला गया श्रृंखला का पहला मैच भारत मैच भारत का एक हजारवा एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच था। एक हजार एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाली भारत पहली अंतर्राष्ट्रीय टीम बन गई है। भारत ने यह मैच सात छह विकेट से जीता था। और याद रहे भारत ने अपना पहला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच अजीत वाडेकर की कप्तानी में इंग्लैंड के विरुद्ध वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर में लीड्स में जीता था। टी ट्वेंटी टी ट्वेंटी श्रृंखला में इसमें आप देखेंगे कि थ्री टी ट्वेंटी मैचों की श्रृंखला भारत ने जी, तीन जीरो से जीती है। मैन ऑफ द सीरीज आप देखें सूर्य कुमार यादव को भारत के हैं। श्रृंखला के दूसरे मैच को जीतने के साथ ही भारत सौ टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच जीतने वाला विश्व का दूसरा देश बन गया है। भारत से पूर्व आप देखेंगे पाकिस्तान का, पाकिस्तान यह कारनामा कर चुका है, हमारा पड़ोसी है Pakistan. Under under nineteen cricket world cup 2020 ए 2022 ए 14 जनवरी से 5 फरवरी 2022 के मध्य हुआ है। मेजबानी वेस्टइंडीज ने की है। प्रारूप राउंड रॉबिन एवं नॉकआउट। परिणाम विजेता भारत रहा है, रिकॉर्ड पांचवी पांचवा खिताब है। और विजेता इंग्लैंड रहा है। प्रतियोगिता में भारत के कप्तान यश धुल थे। व्यक्तिगत पुरस्कार player of the series Dewald Brevis दक्षिण अफ्रीका और प्रतियोगिता में सर्वाधिक 506 रन सात विकेट इन्होंने लिए थे। Player of the match final में राज बावा ये भारत के थे। ठीक है, भारतीय क्रिकेट टीम का दक्षिण अफ्रीका दौरा। भारतीय क्रिकेट टीम क्रिकेट टीम का ये आप देखेंगे कि दक्षिण अफ्रीका द्वारा संपन्न हुआ है। गर्मी बहुत है, समझ रहे हैं आप लोग। और इस दौरान इस दौरान देश के मध्य, दोनों देशों के मध्य तीन टेस्ट मैचों और एक तीन एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैचों की श्रृंखला आयोजित की गई। तीन टेस्ट मैचों की श्रृंखला फ्रीडम ट्रॉफी में दक्षिण अफ्रीका ने भारत को दो एक से पराजित किया है। Player of the series Keegan Petersen दक्षिण अफ्रीका को श्रृंखला में सर्वाधिक रन कीगन पीटरसन ने दक्षिण अफ्रीका के ये 226 रन बनाए। श्रृंखला में सर्वाधिक विकेट कसीगो रवांडा दक्षिण अफ्रीका के 20 विकेट लिए थे। तीन मैचों की ओडीआई श्रृंखला दक्षिण अफ्रीका ने तीन जीरो से जीत ली थी, तीन जीरो से। ठीक है, न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम का भारत दौरा हुआ था। इसमें क्या स्थिति रही? न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम का भारत दौरा हुआ सत्रह नवंबर से सात दिसंबर 2021 के मध्य। इस दौरान दोनों देशों के मध्य तीन अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी और दो टेस्ट मैचों की श्रृंखला आयोजित हुई थी। तीन अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैचों की श्रृंखला भारत ने क्लीन स्वीप करते हुए तीन जीरो से अपने नाम की थी। Player of the series Rohit Sharma को मिला था भारत के। दो टेस्ट मैचों की श्रृंखला में भारत ने एक जीरो से अपने नाम की थी। मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेले गए श्रृंखला के दूसरे टेस्ट मैच में भारत ने न्यूजीलैंड को तीन सौ बहत्तर रनों से पराजित किया था। यह टेस्ट क्रिकेट में भारत की रनों के अंतर के दृष्टिकोण से अब तक की सबसे बड़ी जीत है। इस मैच में न्यूजीलैंड के स्पिन गेंदबाज एजाज पटेल ने भारत की पहली पारी के सभी दस विकेट अपने नाम किए थे। तो आप समझ सकते हैं कि ऐसे भी ऐसे भी क्रिकेट क्या है, बॉलर हैं। और दूसरी पारी में उन्होंने चार विकेट के साथ दूसरे टेस्ट मैच में कुल चौदह विकेट लिए हैं। कितने? चौदह। तो ये भी याद रख सकते हैं, क्या कर सकते हैं, याद रख सकते हैं। दूसरे टेस्ट मैच में पहली बार न्यूजी में न्यूजीलैंड की टीम महज बहत्तर रनों पर ऑल आउट हो गई थी, जो कि न्यूजीलैंड की टीम का भारत के विरुद्ध न्यूनतम टीम टेस्ट स्कोर है। साथ ही ये टेस्ट क्रिकेट में किसी भी टीम द्वारा भारत के विरुद्ध बनाए गए न्यूनतम स्कोर है। भारत स्पिनर रवि रविचंद्रन अश्विन टेस्ट श्रृंखला के लिए प्लेयर ऑफ द सीरीज चुने गए। फिर आप देखेंगे, क्या देखेंगे, एसेज श्रृंखला 2021-22 ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच ऑस्ट्रेलिया में संपन्न हुई 8 दिसंबर 2021 से ये 18 जनवरी 2022 के मध्य। इस श्रृंखला में कुल पाँच टेस्ट मैच खेले गए। श्रृंखला का परिणाम ऑस्ट्रेलिया चार जीरो से जीता है। और इस श्रृंखला में ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर टीम के कप्तान पैट कमिंस और इंग्लैंड के कप्तान जो रूट थे। ट्रेविस हेड ऑस्ट्रेलिया को प्लेयर ऑफ द सीरीज चुना गया। इस श्रृंखला में क्या इस श्रृंखला में सर्वाधिक विकेट 21 विकेट ऑस्ट्रेलियाई तेज गेंदबाज पैट कमिंस ने लिए हैं। और श्रृंखला में सब सर्वाधिक रन ट्रेविस हेड तीन सौ संतावन रन ऑस्ट्रेलिया के इन्होंने लिया हुआ। विश्व बधिर टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप जनवरी 2023 में पहली विश्व बधिर टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप का आयोजन किया गया है और केरल भारत में अखिल भारतीय बधिर खेल परिषद द्वारा इस चैंपियनशिप का आयोजन किया जाएगा। यह चैंपियनशिप केरल के तिरुवनंतपुरम में आयोजित आयोजित होगी। जनवरी 2023 की बात है, ठीक है। और सातवां पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट क्रिकेट विश्व कप 2021 संयुक्त अरब अमीरात तथा ओमान में संपन्न ये सत्रह अक्टूबर से चौदह नवंबर 2021 के बाद फाइनल मैच में दुबई अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में संपन्न हुआ है। विजेता ऑस्ट्रेलिया रहे आठ विकेट से और उपविजेता न्यूजीलैंड रहा है। यह ऑस्ट्रेलिया का पहला टी ट्वेंटी विश्व कप खिताब था। Final man of the match Mitchell Marsh को ऑस्ट्रेलिया के थे। Man of the series David Warner Australia के कुल दो सौ नवासी रन इन्होंने बनाए थे। और प्रतियोगिता में सर्वाधिक रन बाबर आजम पाकिस्तान के थे, ये तीन सौ तीन सौ तीन रन बनाए। प्रतियोगिता में सर्वाधिक विकेट वनिंदु हसारंगा श्रीलंका के सोलह विकेट इन्होंने लिए। प्रतियोगिता में उच्चतम स्कोर जॉस बटलर इंग्लैंड के थे एक सौ दो रन श्रीलंका के विरुद्ध। प्रतियोगिता की किसी टीम द्वारा उच्चतम स्कोर भारत दो सौ दस दो पर अफगानिस्तान के विरुद्ध। और प्रतियोगिता में सर्वाधिक छक्के आप देखेंगे जॉस बटलर ने इंग्लैंड के हैं और इन्होंने आप देखेंगे तेरह छक्के लगाए। कितने? तेरह। प्रतियोगिता में सर्वाधिक चौके ये आप देखेंगे डेविड वार्नर ने ऑस्ट्रेलिया के बत्तीस चौके। प्रतियोगिता में सर्वाधिक अर्धशतक बाबर आजम ने पाकिस्तान के चार अर्धशतक। प्रतियोगिता में सर्वाधिक शतक जॉस बटलर ने इंग्लैंड का था एकमात्र शतक। प्रतियोगिता में सर्वाधिक तेज अर्धशतक शोएब मलिक ने पाकिस्तान का के एल राहुल भारत दोनों ने अठारह गेंदों पर। प्रतियोगिता की एक पारी में सर्वश्रेष्ठ गेंदबाजी प्रदर्शन एडम जैम्पा ए जैम्पा आप देखेंगे ऑस्ट्रेलिया के पाँच उन्नीस। टी ट्वेंटी विश्व कप प्रतियोगिता में आयरलैंड के कर्टिस कैम्फर लगातार चार गेंदों पर चार विकेट चार गेंदों पर चार विकेट नीदरलैंड के विरुद्ध लेने वाले विश्व के पहले गेंदबाज बने हैं। और हालांकि टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में रास, राशिद खान अफगानिस्तान और लासित मलिंगा श्रीलंका ने एक कारनामा कर चुके हैं। प्रतियोगिता में हैट्रिक विकेट लेने वाले अन्य गेंदबाज वनिंद वनिंदु हसारंगा श्रीलंका के कागिसो रबाडा रवांडा या रवाडा दक्षिण अफ्रीका के। आईसीसी टी ट्वेंटी पुरुष क्रिकेट कप दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस टीम ऑफ टूर्नामेंट का कप्तान बाबर आजम पाकिस्तान को घोषित किया गया। और 2022 में प्रस्तावित आठवीं आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन ऑस्ट्रेलिया में होगा।
भारतीय क्रिकेट टीम का इंग्लैंड द्वारा भी हुआ है 2021 में। 4 अगस्त से 14 अगस्त 2021 के मध्य आयोजन हुआ। दौरे पर 5 टेस्ट खेले गए जाने थे कि कोविड नाइन्टीन के प्रकोप के कारण श्रृंखला का पांचवा मैच नहीं खेला गया था और श्रृंखला के अंतिम मैच का आयोजन वर्ष 2022 में संभावित है। खेले गए 4 टेस्ट मैचों में भारत 2-1 से श्रृंखला में आगे रहा है और लीड्स में खेला गया श्रृंखला का तीसरा टेस्ट मैच इंग्लैंड ने पारी, पारी तथा 76 रनों से जीता था। इस मैच में भारतीय टीम पहली बार पारी में महज 78 रनों पर सिमट गई थी, जो पहली बार भारत द्वारा अब तक का तीसरा न्यूनतम स्कोर है। इससे पूर्व भारतीय टीम पहली बार पारी पहली पारी में वर्ष उन्नीस सौ सतासी में दिल्ली में वेस्टइंडीज के विरुद्ध 75 रनों पर, और आप देखेंगे 2008 में अहमदाबाद में दक्षिण अफ्रीका के विरुद्ध 76 रनों पर न्यूनतम स्कोर पर सिमटी थी। और विदेशी मैदान पर भारतीय टीम द्वारा टेस्ट क्रिकेट की पहली पहली पारी में बनाया गया न्यूनतम स्कोर है। क्या है? न्यूनतम स्कोर है। भारतीय क्रिकेट टीम का श्रीलंका द्वारा हुआ है, हमारा पड़ोसी है। 2021 में भारतीय क्रिकेट टीम का श्रीलंका द्वारा संपन्न हुआ है। ये 18 से आप देखें 29 जुलाई 2021 के मध्य, तो इनके बारे में जान लीजिए। दौरे पर 3 अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी और 3 एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले गए। एक दिवसीय श्रृंखला में भारत ने जीती है 2-1 से। Player of the series Surya Kumar Yadav को भारत के हैं और भारत की ओर से शिखर धवन ने कप्तानी की और बतौर कप्तान शिखर की है पहली एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय श्रृंखला थी। टी ट्वेंटी श्रृंखला में विजेता रहा है श्रीलंका 2-1 से। Man of the series Wanindu Hasaranga de Silva Sri Lanka को मिला है। यह पहला अवसर है जब श्रीलंका ने भारत को टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय श्रृंखला में पराजित किया है और बतौर कप्तान शिखर धवन की यह पहली अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी श्रृंखला है। और आईसीसी के 3 नए सदस्य देश बने हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने अपनी 78वीं वार्षिक बैठक में मंगोलिया, तजाकिस्तान और स्विट्जरलैंड को नवीनतम एसोसिएट सदस्य के रूप में शामिल किया है। और मंगोलिया और तजाकिस्तान एशिया के क्षेत्र के क्रमशः 22वें और 23वें सदस्य बने हैं, जबकि स्विट्जरलैंड यूरोप का यूरोप का 35वां सदस्य बना है। याद रहे, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के कुल सदस्यों की संख्या वर्तमान में 106 हो गई, जिनमें 94 एसोसिएट सदस्य शामिल हैं आपके। स्टार स्पोर्ट्स हैं 21वीं सदी के महानतम खिलाड़ी। भारत की प्रमुख स्पोर्ट्स चैनल पर चैनल स्टार स्पोर्ट्स ने टेस्ट क्रिकेट में 21वीं सदी के सर्वकालिक महानतम महानतम खिलाड़ियों के चुनाव के लिए मतदान कराया है और विजेताओं की घोषणा आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2019-21 फाइनल के दौरान स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क पर की गई है। विजेताओं की सूची दे लीजिए। महानतम टेस्ट बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर भारत के, सचिन तेंदुलकर भारत के। महानतम टेस्ट गेंदबाज मुथैया मुरलीधरन श्रीलंका के। महानतम टेस्ट ऑलराउंडर जैक्स कालिस दक्षिण अफ्रीका के। और महानतम टेस्ट कप्तान स्टीव वॉ आप देखेंगे ऑस्ट्रेलिया के।
ICC player of the month 2022 और जनवरी 2021 को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने मासिक अवार्ड दो आईसीसी माह का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी की शुरुआत की है। और जनवरी 2000 जनवरी अप्रैल 2022 तक विजेताओं की सूची देख लीजिए। जनवरी दो, 2022 में पुरुष कीगन पीटरसन दक्षिण अफ्रीका के, महिला में हीथर नाइट इंग्लैंड के। फरवरी में आप देखेंगे सी एस अय्यर भारत के, एमिलिया केच न्यूजीलैंड के। मार्च 2022 में बाबर आजम पाकिस्तान के और आप देखेंगे राचेल हेंस ऑस्ट्रेलिया के। अप्रैल में देखेंगे केशव महाराज दक्षिण अफ्रीका के, एलिसा हेली ऑस्ट्रेलिया की। आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2019 20 19 21 प्रथम संस्करण का final the Rose Bowl South Southampton England England में संपन्न हुआ है। बारिश के चलते फाइनल एक रिजर्व डे के साथ छह दिन में संपन्न हुआ था। फाइनल मैच का परिणाम विजेता न्यूजीलैंड आठ विकेट्स के साथ कप्तान थे इसके केन विलियमसन, वो विजेता भारत रहा था। फाइनल का man of the match Kyle Jamieson New Zealand के दोनों पाइयों में कुल इन्होंने सात विकेट लिए थे। और आप देखिए न्यूजीलैंड टीम ने क्रिकेट में पहली बार पहली बार वही वर्ल्ड चैंपियनशिप जीती है। न्यूजीलैंड टीम को टेस्ट चैंपियनशिप गदा के साथ 16 लाख डॉलर की पुरस्कार राशि प्रदान की गई है। अंतर्राष्ट्रीय cricket council ICC hall of fame 2021 ICC द्वारा तीन क्रिकेटरों को हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। तेरह नवंबर 2021 की बात है। और जेनेट जेनेट ब्रेटिन इंग्लैंड की दिवंगत महिला क्रिकेटर, शॉन पोलॉक दक्षिण अफ्रीका के, महेला जयवर्धने श्रीलंका के। आईसीसी हॉल ऑफ फेम विशेष प्रवेश अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद द्वारा घोषणा की गई तेरह जून 2021 को। दस पूर्व टेस्ट खिलाड़ियों को आईसीसी हॉल ऑफ फेम में विशेष प्रवेश मिला है। इन सभी को अलग अलग क्रिकेट युग के अनुसार चुना चुना गया है। प्रारंभिक युग उन्नीस सौ अठारह अठारह से पूर्व, और इसमें आप देखेंगे आब्रे कॉफनर दक्षिण अफ्रीका, मोंटी नोवेल ऑस्ट्रेलिया, और दोनों विश्व युद्ध के बीच का समय 1918 से लेकर 1900 आप देखिए 45 तक। सर लेरी कॉन्स्टेंटाइन वेस्टइंडीज के और स्टैन मैक्काबे ये ऑस्ट्रेलिया के, यहाँ के ऑस्ट्रेलिया के। विश्व युद्ध के बाद का समय 1946 से सत्तर के बीच। टेड डेक्स्टर इंग्लैंड के, वेनु मंकड़ ये भारत के। ओडीआई युग उन्नीस सौ इकहत्तर से पंचानवे डेसमंड हेंस वेस्टइंडीज के, बॉब विलिस ये इंग्लैंड के। आधुनिक क्रिकेट युग एंडी फ्लावर जिम्बाब्वे के और कुमार संगकारा ये श्रीलंका के। भारतीय महिला क्रिकेट टीम का इंग्लैंड द्वारा हुआ था 16 जून से 14 जुलाई 2021 के मध्य संपन्न हुआ था। दोनों पर दौरे पर तीन अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी, तीन एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय और एक टेस्ट मैच खेला गया था। एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय श्रृंखला में इंग्लैंड विजेता रहा है, दो एक से हराया था। Player of the series Sophie सोफी एक्स एक्से एक्सेल स्टोन इंग्लैंड को टी ट्वेंटी श्रृंखला में देखें तो इंग्लैंड इसमें भी विजेता रहा है दो एक से। Player of the series Nat Sciver England की इस दौरे पर खेला गया एकमात्र टेस्ट मैच ड्रा रहा है। इस श्रृंखला के दौरान मिताली राज भारत महिला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में समग्र रूप से सर्वाधिक रन बनाने वाली खिलाड़ी बनी है और उन्होंने इंग्लैंड के पूर्व कप्तान चार्लोट एडवर्ड्स दस दशमलव दो सौ माफ करिए दस हजार दो सौ तिहत्तर रन को पीछा छोड़ा है। श्रृंखला के दौरान भारत की शेफाली वर्मा क्रिकेट के तीनों प्रारूप में पदार्पण करने वाली सबसे युवा सत्रह साल एक सौ पचास दिन की हैं, ये भारतीय क्रिकेटर बनी है। विजय हजारे ट्रॉफी ये दो हज़ार इक्कीस बाईस भारत की भारत का list A cricket tournament Bharat में विभिन्न शहरों में आयोजित किया गया। ये आठ से छब्बीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस के बीच। इसमें परिणाम की बात करें तो हिमाचल प्रदेश विजेता रहे, पहला खिताब जीता है और विजेता तमिलनाडु रहा है। और player of the match final में शुभम अरोड़ा हिमाचल प्रदेश के 136 रन नाबाद इन्होंने बनाए। हिमाचल प्रदेश के कप्तान ऋषि धवन और तमिलनाडु के कप्तान विजय शंकर थे। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2021-22 ये आप देखेंगे कि घरेलू की टी ट्वेंटी प्रतियोगिता final match Arun Jaitley stadium Delhi में संपन्न हुआ है। ये 22 नवंबर 2021 की बात है, ठीक है। विजेता इसमें तमिलनाडु रहा है, रहा है रिकॉर्ड तीसरी बार, और विजेता कर्नाटक रहा है। Final man of the match Shahrukh Khan Tamil Nadu ने जीता है, मिला है इसे। इंडियन प्रीमियर लीग 2021 भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई द्वारा प्रस्तावित चौदहवां Indian Premier League T twenty T twenty दो हज़ार इक्कीस क्रिकेट टूर्नामेंट दो चरणों में क्रमशः भारत संयुक्त अरब अमीरात में संपन्न हुआ 9 अप्रैल से 2 मई और 19 सितंबर से 15 अक्टूबर 2021 के मध्य। दुबई अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में खेले गए फाइनल मैच में चेन्नई सुपर किंग्स से कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने कोलकाता नाइट राइडर्स कप्तान ओएन मॉर्गन को 27 रनों से पराजित कर चौथी बार इस टूर्नामेंट का खिताब जीता था। किसने? चेन्नई सुपर किंग्स ने। और फाइनल में आप देखेंगे, फाइनल में उनसठ गेंदों पर छियासी रन बनाने वाले Faf du Plessis Chennai Super Kings को मैन ऑफ द मैच चुना गया था। हर्षल पटेल रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को आईपीएल के इस संस्करण का सबसे मूल्यवान खिलाड़ी चुना गया था। और आईपीएल चौदह मुख्य तथ्य देख, देख लीजिए। टूर्नामेंट में सर्वाधिक रन बनाने वाले ऑरेंज कैप ऋतुराज गायकवाड़ छह सौ पैंसठ run Chennai Super Kings. Tournament में सर्वाधिक विकेट लेने वाले पर्पल कैप हर्षल पटेल बत्तीस क्रिकेट बत्तीस विकेट रॉयल चैलेंज बेंगलोर की तरफ से खेल रहे थे।
और अब देखेंगे C R I D C R E D power player of the season Venkatesh Iyer Kolkata Knight Riders, Dream ग्यारह में game changer of the season Harshal Patel Royal changer Challengers Bangalore, और Safari super striker of the season ये आप देखेंगे Shimron Het Hetmyer Delhi Capitals, emerging player of the season Ruturaj Gaikwad Chennai Super Kings की ओर से, Paytm fair play award Rajasthan Royals. IPL चौदह में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के हर्षल पटेल ने एकमात्र हैट्रिक ली है, तो ये भी याद रखिएगा। अब आप देख लीजिए आईपीएल 2022 मेगा ऑक्शन, आईपीएल 2022 का मेगा अगर देखें तो हेतु बेंगलोर में मेगा ऑक्शन नीलामी का आयोजन किया गया और ये 10 से 12 से 13 फरवरी 2022 की मध्य की बात है। इस ऑक्शन में आईपीएल की आठ पुरानी टीमों के अतिरिक्त दो नई टीमें लखनऊ सुपर जायंट्स और गुजरात टाइटंस भी शामिल हुई है। और इस मेगा ऑक्शन में आप देखेंगे कुल 204 खिलाड़ी बिके हैं, जिनमें आप देखेंगे जिनमें सड़सठ विदेशी खिलाड़ी भी रहे हैं। इस ऑक्शन के सबसे महंगे खिलाड़ी ईशान किशन रहे हैं, जिन्हें पंद्रह दशमलव पच्चीस करोड़ रुपए में मुंबई इंडियंस ने खरीदा है। एक क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है आपका। सबसे महंगे अनकेप्ड खिलाड़ी राष्ट्रीय टीम में पदार्पण करने वाले हैं के तौर पर आवेश खान दस करोड़ रुपए देकर लखनऊ सुपर जायंट्स ने खरीदा है। तो आप समझिए कि क्या हाल है। चार महंगे खिलाड़ी आप देख लीजिए, इसमें आप देखेंगे ईशान किशन मुंबई इंडियंस की तरफ से पंद्रह दशमलव पच्चीस करोड़ रुपए, दीपक चाहर चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से चौदह करोड़ रुपए, श्रेयस अय्यर कोलकाता नाइट राइडर्स बारह दशमलव पच्चीस करोड़ रुपए, और लियाम आप देखिए लियाम लिविंग स्टोन सबसे महंगे विदेशी खिलाड़ी बने हैं पंजाब किंग्स की ओर से ग्यारह दशमलव पचास करोड़ रुपए। आईपीएल ऑक्शन 2022 से पूर्व सत्रह करोड़ आई के के में के एल राहुल को नई फ्रेंचाइजी लखनऊ सुपर जॉइंट्स का कप्तान बनाया गया, ठीक है। और जबकि पंद्रह करोड़ रुपए में हार्दिक पांड्या नई फ्रेंचाइजी गुजरात गुजरात टाइटंस के कप्तान नियुक्त किए गए हैं। एक आप देखिए क्रिकेट जब भी खेल होते हैं इस तरह के तो एक ओवरव्यू आप लोग लास्ट में ले लिया करिएगा। आप लोगों को डेली देखने की मुझे लगता है कि ज़रूरत नहीं है। और जिनकी दिलचस्पी है देखिए क्रिकेट में, वो तो मुझे लगता है कि एक एक गेंद भी देखते हैं कि कहाँ जा रही है, किस तरह की जा रही है, कौन खेल रहा है, समझ रहे हैं। चलिए अब हॉकी पर बात कर लेते हैं हम लोग। ए नौ नौबा एफ आई एच हॉकी महिला जूनियर विश्व कप 2021 दक्षिण अफ्रीका में संपन्न हुआ है। एक से आप देखेंगे 12 अप्रैल 2022 के मध्य। इसमें पंद्रह टीमों ने भाग लिया और विजेता रहा है नीदरलैंड, चौथी चौथा खिताब इसका, और जर्मनी उप विजेता रहा है। व्यक्तिगत अवार्ड देखें तो सबसे ज़्यादा गोल जिफ डाइकी नीदरलैंड ने तेरह गोल किए हैं और बेस्ट प्लेयर स्टाइन कर्ज, ये आप देखेंगे जर्मनी के हैं। कहाँ के हैं? जर्मनी के हैं। भारतीय टीम विश्व का कप में चौथे स्थान पर रही है, किसमें? फोर्थ नंबर पर रहे हैं।
और बारहवीं बारहवीं हॉकी इंडिया सीनियर पुरुष पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2022 भोपाल मध्य प्रदेश में संपन्न हुआ है। ये छः से सत्रह अप्रैल 2022 के मध्य विजेता रहा है हरियाणा और विजेता रहा है तमिलनाडु, तीसरा स्थान कर्नाटक ने जीता है। तो याद रखिए हरियाणा इस पर टॉप रहा है। महिला एशिया एशिया कप 2000 हॉकी कप हॉकी 2022 मस्कट ओमान में संपन्न हुआ है 21 से 28 जनवरी 2022 के मध्य। प्रतिभागी आठ टीमें हैं। प्रतियोगिता परिणाम आप देखेंगे और विजेता जापान रहा है, तीसरा खिताब है जापान का ये, कौन सा तीसरा। और विजेता दक्षिण कोरिया है, तीसरा स्थान भारत का है। भारत ने चीन को जीरो दो से हराकर कांस्य पदक जीता है। राष्ट्रीय महिला आइस हॉकी चैंपियनशिप 2022 काजा हिमाचल प्रदेश में संपन्न हुआ है 15 से 20 जनवरी 2022 के बीच। नौवां संस्करण है, क्या है, नौवां संस्करण है। और छह टीमें दिल्ली, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, चंडीगढ़, आईटीबीपी और तेलंगाना ने इसमें शामिल हुए हैं। विजेता परिणाम लद्दाख स्वर्ण पदक जीता है। इस चैंपियनशिप का आयोजन ice hockey association of India द्वारा किया गया है। और फिर आप देखेंगे पुरुष एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी 2002 ट्रॉफी 2021 इस पुरुष इस पुरुष हॉकी प्रतियोगिता का छठा संस्करण ढाका बांग्लादेश में संपन्न हुआ है और दक्षिण कोरिया ने जीता है। प्रथम खिताब है वो विजेता रहा है, आप देखेंगे कौन, वो विजेता रहा है जापान। भारत ने पाकिस्तान को चार जीरो से हराकर कांस्य पदक इसमें जीता है। क्या कांस्य पदक जीता है? चलिए हम लोगों ने कांस्य पदक से ही संतुष्टि करनी पड़ी है। एफ आई एच हॉकी जूनियर विश्व कप 2021 कलिंगा स्टेडियम भुवनेश्वर में संपन्न हुआ है और इसमें विजेता अर्जेंटीना रहा है, दूसरा खिताब है इसका। जर्मनी उपविजेता रहा है, फ्रांस इसमें तीसरे नंबर पर रहा है। अर्जेंटीना ने सोलह सोलह वर्षों के बाद जूनियर विश्व कप हॉकी का खिताब जीता है और अर्जेंटीना ने पहली बार 2006 में रोटरडम नीदरलैंड में ऑस्ट्रेलिया को पराजित कर खिताब जीता था। भारतीय टीम चौथे स्थान पर ही, हम लोगों को चौथा स्थान मिला है। और इस प्रतियोगिता में गोल शीर्ष गोल स्कोरर 18 गोल नीदरलैंड के माइक माइल्स ब्रुकेंस रहे हैं। टूर्नामेंट के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी player of the tournament Timothy Clement, ये आप देखेंगे ये फ्रांस के। और सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर ये आप देखें एंटोन ब्रेकमैन जर्मनी के, fair play award Chile. Ice hockey विश्व चैंपियनशिप 2021 इसमें आप देखेंगे क्या देखेंगे, आइस हॉकी विश्व चैंपियनशिप 2021 रिगा लाटविया में संपन्न हुआ है 21 मई 2021 मई से 6 जून 2021 के मध्य। प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक कनाडा ने 27वां खिताब है, रजत पदक फिनलैंड ने, कांस्य पदक आप देखेंगे संयुक्त राज्य अमेरिका ने। किसने? संयुक्त राज्य अमेरिका ने। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
मोहाली इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम, इस स्टेडियम का पुनर् इस स्टेडियम का पुनर्नामकरण किया गया है और इसे ओलंपियन बलबीर सिंह सीनियर अंतर्राष्ट्रीय हॉकी हॉकी स्टेडियम के नाम से जाना जाएगा। चलिए फुटबॉल के बारे में बात कर लेते हैं। इनसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपके, पूछे जाते हैं यानी पूछे जाते हैं, आप लोगों से ही पूछ रहा हूँ। पचहत्तरवीं संतोष ट्रॉफी ये 2021-22, इसका आयोजक मुख्य मलप मलप्पुरम केरल में हुआ है, 16 अप्रैल से सात दो मई 2022 के मध्य। इसमें विजेता केरल रहा है सातवीं बार, पश्चिम बंगाल उपविजेता रहा है। व्यक्तिगत पुरस्कार सर्वाधिक गोल जैसिन टी के 9 गोल रहे हैं, केरल का है। Hero of the championship Jijo Joseph Kerala के हैं। फिर आप देखें सैफ अंडर 18 महिला फुटबॉल चैंपियनशिप आयोजन इसका जमशेदपुर में झारखंड में संपन्न हुआ है पच्चीस पंद्रह से 25 मार्च 2022 के मध्य। भारत विजेता रहा है, पहला खिताब जीता है, वो विजेता बांग्लादेश रहा है। सबसे मूल्यवान खिलाड़ी लिंडा कॉम 5 गोल इन्होंने किए, भारत के हैं। भारतीय कप्तान सिल्की देवी, क्या सिल्की देवी। ए एफ सी महिला एशिया कप 2022 आयोजन इसका बीस जनवरी दो बीस जनवरी से 6 फरवरी 2022 के मध्य। मेजबान भारत रहा है। यह दूसरा अवसर था जब जब भारत ने इस प्रतियोगिता की मेजबानी की थी। इससे पूर्व 1980 में यह प्रतियोगिता भारत में आयोजित हुई थी। भारतीय खिलाड़ियों खिलाड़ियों के कोविड नाइन्टीन से संक्रमित होने के कारण भारतीय महिला टीम को टूर्नामेंट में से नाम वापस लेना पड़ा था। और विजेता चाइना रहा है, रिकॉर्ड नौवीं बार इसने बनाया है। उप विजेता दक्षिण कोरिया रहा है। व्यक्तिगत पुरस्कार सबसे मूल्यवान खिलाड़ी वांग सान सान चीन के हैं। और शीर्ष स्कोरर सैम केर ऑस्ट्रेलिया के 7 गोल इन्होंने। फेयर प्ले अवार्ड दक्षिण कोरिया को, कैसे दक्षिण कोरिया को। फीफा वर्ल्ड कप 2021 ये 3 से आप देखें 12 फरवरी 2022 के मध्य अबू धाबी में। चेल्सी इंग्लैंड प्रथम खिताब है, इसने विजेता रहा है। उप विजेता पालमेइरास ब्राजील है। प्रथम पुरस्कार Adidas golden ball Thiago Silva को चेल्सी के हैं। फेयर प्ले अवार्ड चेल्सी के हैं। The best FIFA football award 2021 इसमें आप देखेंगे 17 जनवरी 2022 को ज्यूरिख नीदरलैंड में इस अवार्ड की घोषणा हुई। इस अवार्ड का यह अवार्ड छठा संस्करण है। क्या है? छठा संस्करण है। प्रदत्त पुरस्कार फीफा सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी रॉबर्टो लेवांडोव्स्की ये पोलैंड के हैं। और आप देखेंगे फीफा सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी एलेक्सिया पुतेलास स्पेन की हैं। फीफा सर्वश्रेष्ठ पुरुष कोच थॉमस टूचेल चेल्सी के हैं। फीफा सर्वश्रेष्ठ महिला कोच एम्बा हेस चेल्सी। फीफा सर्वश्रेष्ठ पुरुष गोलकीपर एडुअर्ड मेंड्री सेनेगल की। फीफा सर्वश्रेष्ठ महिला गोलकीपर क्रिस्टियन एंडलर चिली की। फीफा पुस्कास अवार्ड एरे एरिक लामेला अर्जेंटीना के।
और फीफा फैन अवार्ड डेनमार्क और Finland fans, FIFA fair play award Denmark national team और best FIFA special Christine Sinclair Canada के। ये बेस्ट फीफा स्पेशल अवार्ड पुरुष फुटबॉल क्रिस्टियानो क्रिस्टियानो रोनाल्डो पुर्तगाल के हैं। ठीक है, फिर आप देखेंगे अफ्रीका कप ऑफ नेशंस 2021 कैमरून में आयोजित हुआ है। 9 से आप देखें 9 जनवरी से बारह छः छः फरवरी 2022। विजेता रहा है सेनेगल, प्रथम खिताब इसका मिस्र विजेता रहा है, तृतीय स्थान पर कैमरून रहा है। कौन? कैमरून रहा है। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं, क्या रख सकते हैं? याद रख सकते हैं। और हीरो सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप 2021-22। और अब देखें कोझीकोड केरल में संपन्न हुआ है। ये आप देखेंगे अठारह नवंबर दो हज़ार अठारह, अट्ठाईस नवंबर, अट्ठाईस नवंबर से 9 दिसंबर 2021 के मध्य। ठीक है, और 32 टीमों ने प्रतिस्पर्धा में भाग लिया। विजेता मणिपुर रहा, इक्कीसवां खिताब है और विजेता Railway है। व्यक्तिगत पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर ओकराम रोशनी देवी मणिपुर की प्रतियोगिता में सर्वाधिक गोल संध्या रंगनाथन 12 गोल तमिलनाडु के हैं। और प्रतियोगिता की सबसे मूल्यवान खिलाड़ी एरोम पेमुसरी देवी मणिपुर की। बिलोन डी ओर पुरस्कार 2021 ये उनतीस बार नव उनतीस नवंबर 2021 को पेरिस फ्रांस में इस अवार्ड की घोषणा की गई। यह अवार्ड फ्रांस की फुटबॉल पत्रिका फ्रांस फुटबॉल द्वारा प्रति वर्ष दिया जाता है। विजेता लियोनेल मेसी अर्जेंटीना और लियोनेल मेसी ने सातवीं बार अंतर्राष्ट्रीय खिताब अपने बैलोन डी ओर जीता है। महिला वर्ग में यह अवार्ड एलेक्सिया पुतेलास स्पेन ने जीता है। S A F F championship 2021 Maldives में संपन्न हुआ एक से सोलह अक्टूबर 2022 के 21 के मध्य। प्रतिभागी देश भारत, नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश, मालदीव रहे। तेरहवां संस्करण है। भारत विजेता रहे, आठवां खिताब है भारत का, वो विजेता नेपाल रहा है। कौन रहा है? नेपाल आपका पड़ोसी। प्रतियोगिता में प्रदत्त पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ गोल स्कोरर सुनील छेत्री ए पांच गोल भारत के हैं, आप सभी जानते होंगे इन्हें। सबसे बहुमूल्य खिलाड़ी सुनील छेत्री ये भारत के हैं। फेयर प्ले अवार्ड मालदीव को मिला है। डूरंड कप 2021 130वां संस्करण पश्चिम बंगाल में संपन्न हुआ है, पाँच सितंबर से तीन तीन अक्टूबर 2021 के मध्य। इसमें विजेता आपका गोवा रहा है, पहला खिताब है। और विजेता मोहम्मडन ये आप देखें स्पोर्टिंग रहा है। प्रदत्त पुरस्कार golden club Naveen Kumar FC Goa के, golden boot Marcus Joseph Mohammedan Sporting, golden ball Edu Bedia FC Goa के थे। बड़ा क्या कर सकते हैं। U I U E F A super cup 2021 Belfast उत्तरी आयरलैंड में संपन्न हुआ है। जहाँ उत्तरी आयरलैंड में। और 11 अगस्त 2021 के मध्य प्रतियोगिता परिणाम इसमें विजेता इसका आप देखेंगे चेल्सी पेनाल्टी शूट आउट में छः पाँच से जीता है और वो विजेता विला रियल रहा है। A I F F player of the year award 2020-21 Akhil Bharatiya football महासंघ द्वारा सत्य 2020-21 की वार्षिक फुटबॉल अवार्ड प्रदान किए गए। फुटबॉल ऑफ द ईयर पुरुष में मिला है संदेश झिंगन को। Emerging football of the year Suresh Singh Wangjam को मिला है। किसे? वांगजम को। और महिला में football of the year Bala Devi को, emerging football of the year Manisha Kalyan को। U E F A Euro दो हज़ार बाईस बीस सोलहवें संस्करण का फाइनल वेम्बले स्टेडियम लंदन में संपन्न हुआ है। शुभंकर स्केलजी और प्रतियोगिता में इटली विजेता रहा है। पेनाल्टी शूट आउट में तीन दो से वो विजेता इंग्लैंड रहा है। क्या रहा है? इंग्लैंड रहा है। और टूर्नामेंट में सर्वाधिक पांच गोल करने वाले पुर्तगाली फुटबॉल क्रिस्टियानो रोनाल्डो को गोल्डन बूट अवार्ड प्रदान किया गया है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो पुर्तगाल पांच विभिन्न U E F A Euro tournament में गोल करने वाले पहले खिलाड़ी खिलाड़ी बने हैं। फिर आप देखें कॉनमेबोल कोपा अमेरिका 2021 ब्राजील में संपन्न हुआ है। अर्जेंटीना ने एक जीरो से हरा जीता है, ब्राजील जीत इसमें हारा है, वो विजेता रहा है। U A E F A U E F A champion league दो हज़ार बीस इक्कीस यूरोपीय पुरुष क्लब फुटबॉल चैंपियनशिप संपन्न हुआ है। चेल्सी इसमें विजेता रहा है जीरो एक से एक जीरो से और दूसरा खिताब इसका और मैनचेस्टर सिटी इसका वो विजेता रहा है। U E F A Europa league 2020-21 Europe का सेकेंडरी क्लब फुटबॉल टूर्नामेंट संपन्न हुआ है 26 मई को। प्रतियोगिता परिणाम देखें तो विजेता रहा है विलारियल पेनाल्टी शूट आउट में ग्यारह दस से स्पेन और विजेता मैनचेस्टर यूनाइटेड किंगडम रहा है, यूनाइटेड इंग्लैंड। ठीक है, तो ये भी याद रखिए। और आप देखें यू यूईएफए महिला चैंपियनशिप लीग 2020-21 यूरोपियन महिला क्लब फुटबॉल चैंपियनशिप संपन्न ये प्रतियोगिता, इसमें आप देखें परिणाम बार बार्सिलोना जीरो चार जीरो से पहला खिताब इसका चेल्सी उपविजेता रहा है। एफ ए कप इसमें आप देखेंगे 2020-21 विश्व की सबसे पुरानी फुटबॉल प्रतियोगिता का एक सौ चालीसवां संस्करण इंग्लैंड में संपन्न हुआ है। और परिणाम लेसेस्टर लीसेस्टर सिटी पहला खिताब है, चेल्सी उपविजेता रहा है। इंग्लिश प्रीमियर लीग 2020-21 सर्वाधिक अंकों के आधार पर मैनचेस्टर सिटी ने खिताब अपने नाम किया है। और याद रहे मैनचेस्टर सिटी का यह पांचवा प्रीमियर लीग खिताब है। Top goal scorer Harry Kane है। टोटेनहम हॉटस्पर, इन्होंने तेईस गोल किए हैं। किसने? तेईस गोल किए हैं, तो इनके बारे में भी याद रखिएगा।
अब हम लोग बैडमिंटन के बारे में बात कर लेते हैं। ये आप देखेंगे कि यूरोपियन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 ये आप देखेंगे स्पेन में संपन्न हुई है, स्पेन में, और ये 25 से 30 अप्रैल के बीच। और इसमें अगर प्रतियोगिता के परिणाम की बात करें तो पुरुष एकल में विजेता रहा है विक्टर एक्से एक्सेलसन, और आप देखें डेनमार्क के हैं, और उपविजेता रहे एंडर्स एंटो एंटो एंटोनसेन, ये डेनमार्क के हैं। महिला एकल में देखेंगे तो विजेता कैरोलिना मारिन स्पेन की, और उप विजेता कार्स्टी गिलमोर स्कॉटलैंड की। फिर आप देखेंगे और ऑरलियंस ऑरलियंस मास्टर्स, ये 2022 की बात है, फ्रांस में संपन्न हुआ है। ये 29 से आप देखेंगे 3 अप्रैल 2022 के मध्य। और पुरुष से एकल में आप देखेंगे विजेता रहे टोमा जूनियर प्रोपो फ्रांस के हैं, और उपविजेता है मिथुन मंजूनाथ भारत के हैं। महिला एकल की बात करें तो आप देखेंगे पुत्री विजेता है पुत्री कुसुमा वरदानी इंडोनेशिया की हैं, और उपविजेता हैं आई आयरिस वांग अमेरिका की हैं। बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप 2022 इसमें फिलीपींस में संपन्न हुआ है, और ये 26 अप्रैल से 1 मई 2022 के मध्य। और पुरुष से इसमें आप देखें तो परिणाम की अगर बात करें तो विजेता रहा है ली जी जिया मलेशिया के, और जोनाथन क्रिस्टी इंडोनेशिया के उप विजेता रहे हैं। और महिला एकल में वांग जी ये चाइना की विजेता, और अकाने यामा यूची जापान की उप विजेता। कांस्य पदक पीवी सिंधु भारत ने जीता है, एनसी यांग दक्षिण कोरिया ने। क्या कांस्य पदक की बात हो रही है। और योनेक्स स्विस ओपन 2022 ये बेसल्स स्विट्जरलैंड में हुआ है, ये 22 से 27 मार्च 2022 के मध्य। और पुरुष एकल में आप देखेंगे जोनाथन क्रिस्टी इंडोनेशिया विजेता रहे हैं, और उपविजेता में एच एस प्रणय भारत के उपविजेता रहे, ये भी याद रखिए उपविजेता। महिला एकल में विजेता रही पीवी सिंधु भारत की हैं, और उपविजेता रही बुसानन ओंग बा वाम बाम रुंगफान ये थाईलैंड की हैं। फिर आप देखें पॉलिश ओपन बैडमिंटन 2022, और इसमें आप देखेंगे ये पोलैंड में हुई है 24 से 27 मार्च 2022 के मध्य। पुरुष एकल में किरण जॉर्ज ये भारत की विजेता रही, चिया हाओ ली चीनी ताइपे की उपविजेता रही। महिला महिला एकल में आप देखें विजेता विजेता रही अनुपमा उपाध्याय भारत की हैं, और अदिति भट्ट उपविजेता रही। तो इन दोनों को देखिए आप लोग। यूनेक्स क्या Yonex Gain World German Open 2022 ये जर्मनी में 8 से 13 मार्च 2022 के मध्य हुआ है। और विजेता इसमें आप देखें ये पुरुषों में रहा है कुना कुनलावुत बित्तिद शरण थाईलैंड के हैं, वो विजेता है लक्ष्य सेन भारत के हैं, तो विजेता को भी याद रखिएगा। महिला एकल में आप देखें तो ही बिंग जियाओ जियाओ चीन की हैं और विजेता चैन यूफेई चाइना की है, वो विजेता भी हैं। फिर आप देखेंगे Yonex All England Open badminton championship आयोजन बर्मिंघम इंग्लैंड में हुआ है 16 से 20 मार्च 2022 के मध्य। परिणाम की बात करें तो आप देखेंगे विजेता विक्टर एक्सेल एक्स एक्सेल सेन और डेनमार्क के हैं और लक्ष्य सेन उपविजेता रहे हैं, भारत के हैं। महिला एका में अकाने यामागुची जापान के, एन सी यंग दक्षिण कोरिया के उपविजेता। पुरुष युगल विजेता मोहम्मद सोही बुल फिकरी और वागस मौलाना दोनों इंडोनेशिया के हैं और विजेता हैं, तो इनके बारे में भी याद रखिएगा। आगे बात करते हैं हम लोग क्या आगे है आपका महिला युगल में, इसमें विजेता नामा नामी मत्सुयामा और चिहाओ सिदा दोनों जापान की हैं। मिश्रित युगल विजेता यूता वताम्बे और अरीसा हिगाशिनो दोनों जापान की हैं। ट्रेसा जोली और गायत्री गोपीचंद की भारतीय महिला जोड़ी सेमीफाइनल में चीन की झेंग यू और झांग झुजियान की जोड़ी से पराजित हो गई थी। विश्व की सबसे पुरानी इस बैडमिंटन चैंपियनशिप के प्रो के ए, एकल का खिताब अभी तक केवल दो भारतीयों ने ही जीता है। ये आप देखेंगे कि प्रकाश पादुकोण 1980 में और पुलेला गोपीचंद 2001 में। लक्ष्य सेन ने लक्ष्य सेन ऐसे पांचवें भारतीय हैं जो इस प्रतियोगिता के फाइनल में पहुंच सके हैं, जबकि चार शेष भारतीय प्रकाशनाथ उन्नीस सौ सैंतालीस में, प्रकाश पादुकोण उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी में, पुलेला गोपीचंद सन 2001 में, साइना नेहवाल 2015 में। और badminton Asia Asia championship champion team championship 2022 ये 15 से आप देखेंगे 20 फरवरी 2022 के मध्य हुआ है मलेशिया में। और विजेता अगर हम बात करें पुरुष टीम मलेशिया रही, महिला में इंडोनेशिया रही, ठीक है। फिर आप देखेंगे Orissa open 2022 Jawaharlal Nehru stadium, Jawaharlal stadium Nehru indoor stadium Cuttack Orissa में संपन्न हुआ है। इसमें पुरुष एकल आप देखेंगे विजेता जॉर्ज किरण जॉर्ज भारत की रही और वो विजेता प्रियांशु राजावत ये भी भारत के ही हैं। महिला एकल में आप देखेंगे उन्नति हुड्डा भारत की हैं और विजेता में स्मृति तोषनीवाल ये भारत की हैं। पुरुष युगल में अगर आप देखें तो विजेता नूर मोहम्मद अजरियान या याऊब और लिम खिम वाय दोनों आपके कहाँ के हैं, मलेशिया के। और विजेता रवि कृष्णा पी एस और शंकर प्रसाद उदय कुमार दोनों भारत के हैं। महिला युगल में अगर आप देखें तो विजेता ट्रासी ट्रेशा ट्रेशा जोली और गायत्री गोपीचंद दोनों भारत की हैं। और विजेता में देखें संयोगिता घोरपड़े और श्रुति मिश्रा दोनों भारत की हैं। मिश्रित युगल में देखें तो विजेता सचिन डायस और थेलिनी हेंदा हेवा दोनों श्रीलंका की हैं। और विजेता में अगर आप देखें तो air A R Arjun Treesa Jolly दोनों भारत के हैं। बड़ा मुश्किल है कहियो समझना। Syed Modi India international बैडमिंटन टूर्नामेंट 2022 बाबू बनारसी दास इंडोर स्टेडियम लखनऊ में संपन्न हुआ है। और महिला एकल इसमें आप देखेंगे पीवी सिंधु विजेता रही हैं, उप विजेता मालविका बंसोड़ हैं। और पुगल पुरुष युगल में आप देखें तो मैन वेइंग जोंग चोंग और काई बुंटी दोनों मलेशिया की हैं। उपविजेता में कृष्ण प्रसाद गरागा और विष्णुवर्धन गौड़ पंजाला दोनों भारत के। महिला युगल में विजेता अन्ना चेओंग और टो मेई झिंग दोनों मलेशिया की हैं। और उपविजेता में ट्रेसा जोली और गायत्री गोपीचंद दोनों भारत की हैं। मिश्रित युगल में देखें तो विजेता ईशान भटनागर और तनीषा क्रा क्रास्टो ये दोनों भारत के हैं। उपविजेता अगर आप देखें तो टी हेमा नागेंद्र बाबू और श्री विद्या गुरजादा दोनों भारत के हैं। यूनेक्स सनराइज ओपन 2022 इसमें केडी जाधव इंडोर हॉल नई दिल्ली में संपन्न हुआ है सोलह से ग्यारह से सोलह जनवरी 2022 के मध्य। पुरुष एकल में लक्ष्य सेन विजेता रहे हैं भारत के हैं। लोहे वो विजेता लोहे कीन यू ये सिंगापुर के हैं। पुरुष एकल में साप्ताहिक साईराज रे, रैंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी दोनों भारत के हैं। और उपविजेता में मोहम्मद एहसान और हेंद्रा सैती सेतियावान दोनों इंडोनेशिया के हैं। फिर आप देखेंगे बी डब्ल्यू एफ विश्व चैंपियनशिप 2021 हियो एल्वा और स्पेन में संपन्न हुआ है ये। और पुरुष एकल विजेता में देखें तो लोहे कीन एयू ये सिंगापुर के। और आप देखेंगे उप विजेता किदाम्बी श्रीकांत भारत के हैं। महिला एकल में देखें तो विजेता अकाने यामागुची जापान के हैं। और उप विजेता आप देखेंगे तो ताई तिजू इंग चीनी ताइपे हैं। किदाम्बी श्रीकांत बी डब्ल्यू एफ विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय फुटबॉल बैडमिंटन खिलाड़ी बन गए हैं। और भारत के ही लक्ष्य सेन ने पुरुष एकल स्पर्धा में कांस्य पदक जीता है। क्या कांस्य पदक जीता है? तो इनके बारे में भी याद रखिएगा आप लोग। क्या जीता है? कांस्य पदक जीता है। और आप देखेंगे यह पहली बार है जब भारत ने विश्व चैंपियनशिप में पुरुष एकल के दो स्वर्ण, दो पदक, एक रजत और एक कांस्य पदक जीता है। बैडमिंटन विश्व बैडमिंटन संघ के वार्षिक पुरस्कार 2020-21 तीन दिसंबर 2021 को विश्व बैडमिंटन के संघ के वार्षिक पुरस्कारों की घोषणा की गई है। इस वर्ष के दो पुरस्कारों में दो नई श्रेणियों को शामिल किया गया है, वर्ष का सर्वश्रेष्ठ युगल और वर्ष का सर्वश्रेष्ठ पैरा बैडमिंटन युगल। ठीक है, तो इनके बारे में भी याद रखिएगा आप लोग। बड़ा मुश्किल है याद रखना, लेकिन याद रखना होगा। पुरुष पुरस्कार देख लीजिए श्रेणी और विजेता हैं आपके वर्ष का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी पुरुष में वेक्टर एक्सलसेन डेनमार्क के हैं। वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी ताई तिजू इंग चीनी ताइपे। वर्ष में सर्वाधिक सुधार करने वाले खिलाड़ी ली यांग और वांग वांग ची लेन लेन ये दोनों चीनी ताइपे। वर्ष का सर्वश्रेष्ठ पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी महिला लीनी रात्रि ओक्टिला इंडोनेशिया के। तो इनके बारे में भी याद रखिएगा आप लोग। और आप देखेंगे वर्ष का सर्वश्रेष्ठ पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी ए क्यू जिमो चीन की हैं। वर्ष के सर्वश्रेष्ठ युगल खिलाड़ी ग्रेसिया पोली आप्रियानी रहायु दोनों इंडोनेशिया की हैं। वर्ष के सर्वश्रेष्ठ पैरा बैडमिंटन युगल खिलाड़ी लुकास मजूर और फॉस्टिन नोडल नोएल दोनों फ्रांस के हैं। सर्वाधिक उभरता खिलाड़ी कुनलाउत विद्युत वित्ती दर्शन दसन ये थाईलैंड के हैं। ठीक है, चौथा B W F world tour finals 2021 ये बाली इंडोनेशिया में हुआ है एक से पाँच दिसंबर 2021 के बाद। इसमें पुरुष एकल में देखेंगे तो विक्टर एक्सेल्सन डेनमार्क के विजेता रहे और विजेता कुन कुनलावुत वित्ती दसन थाईलैंड के उपविजेता रहे। महिला एकल में विजेता एन से एन सी यंग दक्षिण कोरिया के हैं और पीवी सिंधु उपविजेता रही हैं, भारत की हैं, आप सभी जानते हैं। थॉमस एवं उबेर कप 2020 इसमें पुरुष की बैडमिंटन टीम प्रतियोगिता थॉमस कप महिला महिलाओं की बैडमिंटन टीम प्रतियोगिता उबेर कप डेनमार्क में संपन्न हुई है। 9 से आप देखेंगे 17 अक्टूबर 2021 के मध्य। थॉमस कप बैडमिंटन प्रतियोगिता इकतीसवां संस्करण पर इसमें स्वर्ण पदक इंडोनेशिया ने, रजत पदक चाइना ने। उबेर कप बैडमिंटन प्रतियोगिता महिलाओं का इसमें चीन स्वर्ण पदक पंद्रहवां खिताब है, जापान रजत और कांस्य पदक आपने देखेंगे। और प्रतियोगिता में चीन स्वर्ण पदक जीता है। क्या जीता है? इंडोनेशिया ने रिकॉर्ड चौदहवीं बार थॉमस कप का खिताब जीता है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे सुंदरीपन सुंदरी सुदी रमन कप, सुदी रमन कप ये सत्रहवां संस्करण फिनलैंड में संपन्न हुआ है। और ये आप देखेंगे छब्बीस सितंबर 2021 तीन अक्टूबर 2021 के मध्य चाइना ने स्वर्ण पदक जीता है, यानी कि विजेता चाइना रहा है और रजत जापान ने जीता है। विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2026 मेजबान भारत करेगा दूसरी बार। 2009 में भी भारत ने हैदराबाद में चैंपियनशिप की मेजबानी की थी। फिर आप देखेंगे टेबल टेनिस, टेबल टेनिस तेरासीवा तेरासीवा सीनियर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2022 ये शिलांग मेघालय में हुआ है। और प्रतियोगिता के परिणाम की बात करें तो पुरुष एकल में विजेता अंचत शरत कमल पी एस पी वी दसवां सीनियर राष्ट्रीय खिताब इसका। और आप देखेंगे वो विजेता जी साथियान पी एस पी वी। और महिला एकल में आप देखेंगे विजेता श्रीजा अकुला और आर बी आई और विजेता मोमा दास पी एस पी बी। ठीक है, टोक्यो ओलंपिक में टेबल टेनिस इसमें प्रतियोगिता परिणाम की बात करें तो पुरुष में स्वर्ण पदक मा लांग चीन ने और रजत पदक फान झैन डांग चीन ने। महिला एकल में देखें तो आप स्वर्ण पदक चेन बैंक चीन ने और रजत पदक सुन या यंगसा ये आप देखेंगे चीन ने। पुरुष टीम स्पर्धा में चीन स्वर्ण पदक, रजत पदक जर्मनी ने। महिला टीम स्पर्धा में ये आप देखेंगे चीन और जापान रजत पदक जीता है। तो ये छोटी छोटी बातें हैं, बड़ी बड़ी बातें हो जाती हैं कभी कभी जब पेपर में आ जाता है तो, समझ रहे हैं। अब शतरंज की बात कर लीजिए, अड़तीसवां ला रोडा इंटरनेशनल ओपन शतरंज ये 2022 ला रोडा स्पेन में संपन्न हुआ है और प्रतियोगिता के विजेता रहे डी डी कौन? गुकेश, ये भारत के हैं। कहाँ के? भारत के हैं। फिर आप देखेंगे रेकजाविक ओपन 2022 ये आइसलैंड में संपन्न हुआ है और विजेता है आर प्रगानंदा प्रयागनंदा। अब इसका उच्चारण क्या से करोगे, भारत के हैं आर प्रज्ञानंदा। उन्नीसवां दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय शतरंज टूर्नामेंट ये नई दिल्ली में हुआ है। इसके विजेता अर्जुन एरिगेसी तेलंगाना के हैं और डी गुकेश तमिलनाडु के हैं, वो विजेता रहे हैं। क्या रहे हैं? वो विजेता रहे हैं। आप देखेंगे अंठावनवा बी सीनियर राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप 2022 ये आप देखें कानपुर उत्तर प्रदेश में संपन्न हुआ है। अर्जुन एरिगेसी तेलंगाना के विजेता रहे, डी गुकेश तमिलनाडु के उप विजेता रहे। सैंतालीसवीं राष्ट्रीय महिला शतरंज चैंपियनशिप 2022 भुवनेश्वर उड़ीसा में संपन्न हुआ है। विजेता दिव्या देशमुख महाराष्ट्र की हैं, ये विजेता रही हैं। और आप देखेंगे कि साक्षी चितलांगे महाराष्ट्र की उपविजेता है। टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट 2022 ये नीदरलैंड में हुआ है। और आप देखेंगे इसके परिणाम की बात करें तो विजेता मैग्नस कार्लसन नॉर्वे के मास्टर वर्ग में, अर्जुन एरिगेसी भारत के चैलेंजर्स वर्ग में। विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप ये आप देखेंगे 2021 पोलैंड में संपन्न हुई है। पुरुष वर्ग में विजेता रहे नोदिरबेक अब्दू अब्दुसत्तोरोव उज्बेकिस्तान के। महिला वर्ग में अले अलेक्जेंड्रा कोस्तेनियुक रूस के हैं, तो इनके बारे में भी याद रखिए। फिडे विश्व शतरंज चैंपियनशिप 2021 दुबई संयुक्त अरब अमीरात में संपन्न हुई है। मैग्नस कार्लसन नॉर्वे ने रूस के यान नेपोमनियाची को हराकर खिताब जीता है और यह कार्लसन द्वारा विजित पांचवा विश्व खिताब है। कौन सा? पांचवा विश्व खिताब है, तो ये भी याद रखिएगा। F I D grand Swiss tournament Riga Latvia में संपन्न हुआ है और ये आप देखेंगे इसमें विजेता पुरुषों में अली रेजा फिरोउजा फ्रांस के रहे हैं और आप देखेंगे वो विजेता रहे कारू आना फेबियानो अमेरिका के हैं। महिला वर्ग में वीमेंस ग्रैंड स्विस विजेता ली टिंगजी चीनी के हैं और आप देखेंगे और उपविजेता पा इतज एलिजाबेथ जर्मनी के हैं। Melt water champion champion chess tour finals 2021 ये आप देखेंगे 25 सितंबर से 4 अक्टूबर 2021 के मध्य संपन्न हुआ है। इसमें विजेता मैग्नस कार्लसन नॉर्वे के हैं, तिमोर सदजावोव ये अजरबैजान के हैं। मैग्नस कार्लसन को विश्व की प्रथम एनएफटी ट्रॉफी भी प्रदान की गई है। फिर आप देखेंगे FIDE FIDE online chess olympiad 2021 online शतरंज प्रतियोगिता का दूसरा संस्करण है, संपन्न हुआ है। और आप देखेंगे इसका परिणाम तो विजेता रूस रहा है, अमेरिका उपविजेता रहा है। राष्ट्रीय क्या राष्ट्रीय सीनियर महिला ऑनलाइन शतरंज 2021 ऑनलाइन माध्यम से संपन्न हुई है। इसमें विजेता वंतिका अग्रवाल दिल्ली की हैं और उपविजेता अर्पिता मुखर्जी पश्चिम बंगाल की हैं। फिर आप देखेंगे स्पार्कसेन चेस ट्रॉफी 2021 जर्मनी में संपन्न हुई है। प्रतियोगिता परिणाम की बात करें तो विजेता विश्वनाथ आनंद रहे हैं, भारत के हैं। और आप देखेंगे वो विजेता व्लादिमीर केमनिक रूस के हैं। ठीक है, क्रोएशिया ग्रैंड चेस टूर ये 2021 क्रोएशिया में संपन्न हुआ है। इसमें विजेता की बात करें तो मैक्सिम वचियर और लाग्रो फ्रांस के हैं और विजेता विश्वनाथ आनंद भारत के हैं, इन्हें आप जानते होंगे। विजय विजीर के जो ग्रैंड मास्टर मिक्स 2021 बुडापेस्ट हंगरी में संपन्न हुआ है। और आप देखेंगे कहाँ हुआ है, बुडापेस्ट हंगरी में। और इसमें आप देखेंगे प्रतियोगिता के परिणाम की बात करें तो अभिमन्यु अभिमन्यु मिश्रा अमेरिका के हैं। भारतीय मूल के अमेरिकी खिलाड़ी अभिनव अभिमन्यु मिश्रा बारह वर्ष चार माह और पच्चीस दिन इस टूर्नामेंट में जीत के साथ शतरंज के इतिहास में सबसे युवा ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। तो एक आप देखिए छोटी सी उम्र में ही इन्होंने एक कारनामा कर दिया है। क्या कर दिया है, कारनामा करके दिखा दिया है। और अभिमन्यु ने रूस के सर्गेई कर्जा कर्जाकिन के रिकॉर्ड को तोड़ा है जो बारह वर्ष सात महीने की उम्र में ग्रैंड मास्टर बने थे। फिर आप देखेंगे फार्मूला वन एक ग्रैंड पिक्स हो गया, विजेता हो गया, टीम हो गई। सऊदी अरब मैक्स वर्स्टापेन ये नीदरलैंड के हैं, Red Bull Racing. Bahrain Charles Leclerc Leclerc Monaco ये Ferrari team. Australia Charles Leclerc Monaco Ferrari. Emilia Romagna Max Verstappen ये नीदरलैंड रेड बुल रेसिंग। मियामी क्या Miami Max Verstappen Netherland Red Bull Racing. तो इन्हें भी याद रखिएगा। तो ठीक है, थोड़ा थोड़ा। फार्मूला वन वर्ल्ड चैंपियनशिप 2021 अबू धाबी संयुक्त अरब अमीरात में संपन्न हुई है और विजेता रहे मैक्स वर्स्टापेन नीदरलैंड के रेड बुल रेसिंग होंडा होंडा और विजेता लुइस हैमिल्टन ब्रिटेन के हैं। यह वर्ष वर्स्टापेन का पहला फार्मूला वन खिताब है। एथलेटिक्स देख लीजिए, ये पच्चीसवीं राष्ट्रीय फेडरेशन का सीनियर एथलेटिक्स प्रतियोगिता 2022 हुई है, कालीकट केरल में संपन्न हुई है। केरल आप लोग सुनते हैं ना, हमारा ही राज्य। पुरुष की 100 मीटर दौड़ में विजेता शिवकुमार भी रहे हैं तमिलनाडु के। महिलाओं की 100 मीटर दौड़ में विजेता दूती चंद हैं उड़ीसा के। पुरुष की 200 मीटर दौड़ में विजेता अमलान बोरगोहेन हैं असम के। महिलाओं की 200 मीटर दौड़ विजेता हेमा दास असम की हैं। पुरुष की देखेंगे तो 5000 मीटर दौड़ में विजेता अविनाश सावले महाराष्ट्र के हैं। महिलाओं की 5000 मीटर दौड़ विजेता पारुल चौधरी उत्तर प्रदेश की हैं। गोला फेंक पुरुष विजेता तेजिंदर पाल सिंह तूर पंजाब के हैं, या आप जानते होंगे इन्हें, जानते हैं या नहीं जानते हैं? इनका नाम सुना है आप लोगों ने? सुना तो होगा ही। और डिस्कस थ्रो पुरुष विजेता कृपाल सिंह पंजाब के हैं। लंबी कूद पुरुष विजेता रहे डेस्किन डेसविन एल्ड्रिन तमिलनाडु के। विश्व एथलेटिक्स इंडोर स्टेडियम 2022 इंडोर चैंपियनशिप आयोजन बेलग्रेड सर्बिया में 18 से 20 मार्च 2022 के मध्य। स्वीडन के मोंडो डुपल डुप्लांटिस ने पोल वॉल्ट प्रतियोगिता में 6.20 मीटर की ऊंचाई पार करने करने का नया विश्व रिकॉर्ड बनाते हुए स्वर्ण पदक जीता है। वेनेजुएला की यूली मार रोजस ने महिलाओं महिलाओं की ट्रिपल जंप स्पर्धा में पंद्रह दशमलव चौहत्तर मीटर का नया विश्व रिकॉर्ड बनाकर स्वर्ण हासिल किया है। स्वर्ण गोल्ड पदक की बात हो रही है। तालिका में तीन देख लीजिए, या आप देखें तीन प्रथम देश इथोपिया चार स्वर्ण तीन रजत दो कांस्य के साथ नौ पर। संयुक्त राज्य अमेरिका तीन सात नौ के साथ उन्नीस के नंबर उन्नीस टोटल। बेल्जियम, इसमें आप देखिए स्वर्ण पदक से इतना निर्धारित किया जाता है, क्योंकि आपके मन में यह आ रहा होगा कि कुल इसने उन्नीस पदक जीते हैं अमेरिका ने, फिर भी दूसरे नंबर पर है। इथोपिया ने नौ जीते हैं, तो आप देखेंगे कि इसके स्वर्ण पदक याद रखिएगा। बेल्जियम ने दो के साथ दूसरे तीसरे नंबर पर है। वर्ल्ड एथलेटिक्स अवार्ड्स 2021 एक दिसंबर 2021 को घोषित किए गए हैं और सर्वश्रेष्ठ पुरुष एथलीट कार कार्स्टन वारहोम नॉर्वे को, सर्वश्रेष्ठ महिला athlete Ellen Elaine Thompson Herera Jamaica को और female rising star Athing Mu America को, male rising star Erriyon Knight Knighton America को, women of the year ये आप देखेंगे अंजू बॉबी जॉर्ज भारत को मिला है, किसे? भारत को मिला है। तो ये भी याद रखिएगा, छोटी-छोटी बातें हैं लेकिन मोटी-मोटी बातें हो जाती हैं। अब इन्हें भी देख लीजिए, बिलियर्ड्स, स्नूकर, स्क्वैश। तो विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2022, और इसमें आप लोग देखेंगे कि इसका आयोजन सी शेफील्ड इंग्लैंड में ग्या-, 16 अप्रैल से 7 मई 2 मई 2022 के मध्य हुआ है। और इसका परिणाम ये रहा है कि रोनी ओ सुलियान, सुलिवान इंग्लैंड की 7वीं बार खिताब जीता है इन्होंने, और उपविजेता जो ट्रंप इंग्लैंड की रही है। फिर आप देखेंगे सैंतीसवीं ए सी बी एस एशियन पुरुष चैंपियनशिप 2022, और इसका आयोजन आप देखेंगे तो दोहा कतर में हुआ है और बारह से बारह से 16 मार्च 2022 के मध्य हुआ है। परिणाम स्नूकर चैंपियनशिप में अगर हम लोग बात की जाए तो आप देखेंगे, क्या देखेंगे कि इसमें विजेता कौन रहा है, तो इसमें आपका विजेता आमिर सरखोश ईरान का रहा है और उप विजेता ईशप्रीत सिंह चड्डा भारत के रहे। बिलियर्ड्स चैंपियनशिप में पंकज आडवाणी ये भारत की हैं और ध्रुव सितवाला ये भी भारत के उप विजेता हैं। Malaysia open squash championship 2021 Kuala Lumpur Malaysia में संपन्न हुई है और इसमें आप देखेंगे कि पित-, पुरुष एकल विजेता में अगर देखें तो सौरभ घोषाल ये आप सभी जानते हैं कि भारत के हैं और उप विजेता मैगुएल रोड्रिए, रोड्रिगेज कोलंबिया के हैं। महिला एकल में देखें तो विजेता आपकी आइफा अजमान मलेशिया की और सलमा हनी मिस्र की हैं, तो ये भी याद रखिएगा। A C B S Asian snooker championship 2021 Doha Qatar में संपन्न हुआ है। इसमें विजेता रहे पंकज आडवाणी भारत की, लगातार दूसरा खिताब है। और विजेता आमिर सरखोश ईरान के हैं। वर्ल्ड स्क्वैश चैंपियनशिप 2020-21 शिकागो संयुक्त राज्य अमेरिका में संपन्न हुई है और आप देखेंगे कि इसमें पुरुष एकल में पुरुष वर्ग में अली फरा-, फराग ये आप सभी को मालूम होना चाहिए मिस्र के हैं, मोहम्मद अल सोरबगी ये मिस्र के हैं। और महिला वर्ग में नूर अल शेरविनी मिस्र के हैं और नूरान गोहर मिस्री, मिस्र की है, ठीक है, तो इनके बारे में भी याद रखें। गोल्फ 2022 चैंपियनशिप टूर्नामेंट 2022, इसमें आप देखेंगे विजेता the players championship Cameron Smith Australia के और जेनेसिस ओपन जॉकिन नीमैन ये आप देखेंगे चिली और फिनिक्स ओपन स्कॉट सेफलर ये America, the American Express Hudson Swafford America के, master tournament Scottie Scheffler America के, कहाँ अमेरिका, ठीक है।
ये कुछ और देख लीजिए, एशियन रेसलिंग रेसलिंग चैंपियनशिप 2022 उलान बतार मंगोलिया में 9 से आप 19 से आप देखेंगे 24 अप्रैल 2022 के मध्य। और भारतीय पहलवान प्रतियोगिता का एक स्वर्ण, पाँच रजत और 11 कांस्य पदकों सहित कुल 17 पदक जीतने में सफल रहा है। और भारतीय स्वर्ण पदक विजेता आप देखेंगे तो रवि कुमार दहिया संतावन किलोग्राम में, भारत रजत पदक विजेता फ्री स्टाइल में अंशु मलिक, राधिका महिला है आप, ठीक है, बजरंग पूनिया, और आप देखेंगे गौरव बालियान, दीपक पूनिया। फिर आप देखेंगे इकहत्तरवीं सीनियर राष्ट्रीय बास्केटबॉल बास्केटबॉल चैंपियनशिप 2022 में नेहरू स्टेडियम चेन्नई में संपन्न हुआ है। पुरुष चैंपियन में विजेता तमिलनाडु और विजया और विजेता पंजाब। महिला चैंपियंस में आप देखें भारतीय Railway विजेता तेलंगाना आपका उप विजेता। और आप देखेंगे डब्ल्यू एस एफ विश्व युगल स्क्वैश चैंपियनशिप 2022 स्कॉटलैंड के ग्लासगो में संपन्न हुआ है। भारतीय खिलाड़ियों ने इतिहास रचते हुए इस चैंपियनशिप में पहली बार स्वर्ण पदक जीता है, दो स्वर्ण। और भारत डब्ल्यू एस एफ विश्व युगल खिताब जीतने वाली एशिया का पहला देश है। स्वर्ण भारतीय स्वर्ण पदक विजेता मिश्रित युगल विजेता सौरभ घोषाल और दीपिका पल्लीकल कार्तिक। और इसमें आप देखेंगे महिला युगल में जोशना चिनप्पा और दीपिका पल्लीकल कार्तिक इसके उप विजेता हैं, विजेता ही हैं, ठीक है। और थाईलैंड ओपन अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी प्रतियोगिता ये फुकेत थाईलैंड में हुआ है, एक से आप देखेंगे दस अप्रैल 2022 के मध्य। और भारतीय मुक्केबाज मुक्केबाजों ने आप देखेंगे कि शानदार प्रदर्शन करते हुए प्रतियोगिता में तीन स्वर्ण, दो रजत, तीन स्वर्ण, चार रजत, रजत तीन कांस्य सहित कुल दस पदक जीते हैं। और आप देखेंगे भारतीय स्वर्ण पदक विजेता गोविंद साहनी और अनंत प्रहलाद चोपड़े, सुमित कुंडू, इन्होंने स्वर्ण पदक जीते हैं। क्या स्वर्ण पदक आप लोग देखते हैं ना, उन्हीं की बात हो रही है, तो इनके बारे में याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे इकतालीसवें एनटीपीसी सीनियर राष्ट्रीय तीरंदाजी चैंपियनशिप, और इसमें आप देखेंगे मौलाना आज़ाद स्टेडियम जम्मू कश्मीर में हुआ है, ये 21 से 30 मार्च 2022 के मध्य। और all India police sports control board छः स्वर्ण पदक सहित कुल दस पदक जीतकर चैंपियनशिप में प्रथम स्थान इन्होंने हासिल किया है। और हरियाणा में आप देखेंगे हरियाणा ने चैंपियनशिप में द्वितीय स्थान प्राप्त किया है। पैरालंपिक सहित शीतकालीन खेल 2022 और बीजिंग चीन में संपन्न हुए हैं 4 से 13 मार्च 2022 के मध्य। शुभंकर सुए रोन रोन एक मानव रूपी चीनी लालटेन लालटेन बच्चा, इसमें चीन टॉप पर रहा है, 18 स्वर्ण, 20 रजत, तीस का तेईस कांस्य के साथ इकसठ कुल जीते। यूक्रेन आप देखेंगे कि दूसरे नंबर पर 11 स्वर्ण, 10 रजत, 8 कांस्य के साथ 29 टोटल। कनाडा तीसरे पर, फ्रांस से चौथे पर, अमेरिका पांचवें पर। तो पहले मुझे लगता है कि याद रखिए, दो तीन तो याद रखिएगा ही, ठीक है।
वर्ष 2022 में इन खेलों का ये तेरहवां संस्करण था और चौदहवां संस्करण वर्ष 2026 में इटली के मिलान और कर्टिना डी एम पिज्जो में आयोजित होगा। मुंबई सिटी एफसी शीर्ष स्तरीय A F C Asian champion champion league में किसी मैच को जीतने वाला पहला भारतीय फुटबॉल क्लब बन गया है। और रियाद सऊदी अरब में बा-, बारह अप्रैल 2022 के विरुद्ध एयर फोर्स क्लब इराक। ठीक है, नौ भारतीय एथलीटों को पद्म पुरस्कार 2022 मिला है। ये पद्म भूषण आप देखेंगे तो बा-, 2022 देवेंद्र झाझरिया पैरा जेवलिन थ्रो और पद्मश्री 2022 अगर आप देखें तो Neeraj Chopra javelin throw, Pramod Bhagat para badminton, Avani Lekhara para निशानेबाजी, फैस-, फैसल अली डार मार्शल आर्ट और शंकर नारायण मेनन चुन-, चुंडाइल ए कलारी पेट्टू और Brahmanand Sankhwalkar a football, Sumit Antil para javelin throw, Vandana Kataria महिला हो-, महिला हॉकी। तो इसमें याद रखिएगा इन्हें भी। Sport, sport star S S award 2022, spa-, sport star of the year महिला मीराबाई चानू भारोत्तोलन से जुड़ी हुई हैं, इन्हें मिला है। और आप देखेंगे sports star of the year पुरुष नीरज चोपड़ा भाला फेंक, national team of the year भारतीय पुरुष हॉकी टीम, खेलों को बढ़ावा देने वाला सर्वश्रेष्ठ राज्य Haryana, sportsman of the year para Sumit Antil भाला फेंक, sports women of the year para Avani Lekhara निशानेबाजी, sportsman of the year cricket Ravichandran Ashwin. और आप देखेंगे sports women of the year racket PV Sindhu, life time achievement पुरस्कार अजीत पाल सिंह पूर्व हॉकी खिलाड़ी हैं। आईआईएसएफ शूटिंग शॉटगन विश्व कप 2022 आयोजक निकोसिया साइप्रस 8 से 19 मार्च 2022 के मध्य। इटली में 3 स्वर्ण स्वर्ण सहित कुल 6 पदक जीतकर प्रतियोगिता में प्रथम स्थान इसने हासिल किया है। और इसमें इटली आप देखिए टॉप पर है, 3 स्वर्ण 2 रजत और आप देखेंगे कि एक कांस्य, तो तुर्की दूसरे पर, स्लोवाकिया तीसरे। भारत सिर्फ एक रजत पदक के साथ पदक तालिका में 9वें स्थान पर है। भारत के संदर्भ में जरूर याद रखिएगा। भारत के लिए एकमात्र पदक पृथ्वीराज तोंड तोंड ईमन, जोरावर सिंह संधू और वि-, विवान कपूर की तिगड़ी ने पुरुष टीम ट्रैप स्पर्धा में जीता है। और Hero Indian Super League season 8 एक गोवा में हुआ है, आप देखेंगे 19 नवंबर 2021 से 20 मार्च 2022 के मध्य। और परिणाम रहा है हैदराबाद एफसी प्रथम खिताब जीता है, केरला ब्लास्टर्स उपविजेता रहा है, लीग शील्ड विजेता आप देखेंगे कि कौन रहा है, जमशेदपुर एफसी पहली बार। व्यक्तिगत पुरस्कार में देखें गोल्डन बूट बार्थोलोम्यू ओगबेचे सर्वाधिक 18 गोल हैदराबाद एफसी के हैं। गोल्डन ग्लव ए प्रभु प्रभ सुखन सिंह गिल गोलकीपर केरला ब्लास्टर ब्लास्टर्स के। Emerging player of the league Roshan Singh Bangalore FC के। Hero of the league Greg Stewart Jamshedpur FC के।
I S S F shooting rifle और पिस्टल विश्व कप ये 2022 आयोजन काहिरा मिस्र में हुआ 26 फरवरी से 8 मार्च 2022 के मध्य। भारतीय निशानेबाजों ने चार स्वर्ण के साथ कुल सात पदक जीतकर प्रतियोगिता में शीर्ष स्थान हासिल किया है। तो अच्छी बात है, खुशखबरी है भारत के लिए। तो इन्हें भी याद रखिएगा। क्या याद रखिएगा? इन्हें भी याद रखना चाहिए आपको। और इसमें चार स्वर्ण जीते हैं, दो रजत जीते हैं, एक कांस्य, टोटल सात। नॉर्वे दूसरे पर है, फ्रांस तीसरे पर है। भारतीय स्वर्ण पदक विजेता देखें तो दस मीटर एयर पिस्टल पुरुष में स्वर्ण सौरभ चौधरी ने जीता है। दस मीटर एयर पिस्टल महिला टीम में स्वर्ण ईशा सिंह और निवेथा परमानंद रुचिरा बिनरकर ने जीता है। पंद्रह मीटर पिस्टल महिला में स्वर्ण जीता है राही सरनोबत, ईशा सिंह और रिदम सांगवान ने। और 25 मीटर रैपिड फायर पिस्टल मिश्रित टीम ने स्वर्ण पदक जीता है रिदम सांगवान और अनीस भानवाल। किसने? अनीस भानवाल ने। ठीक है। भारत का पहला बहुआयामी साहसिक खेल खेल अभियान। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भारत के पहले इस बहुआयामी साहसिक खेल अभियान में भाग लेने वाली टीमों का नई दिल्ली में अभिवादन अभिनंदन किया है। और यह अभियान नवंबर 2021 में फ्रांस में National Institute of Mountaineering and Allied Sports द्वारा आयोजित किया गया है। और आप देखेंगे टीम का नेतृत्व निमास के निदेशक निदेशक कर्नल सरफराज सरफराज सिंह ने किया था। और इस दल में कुल बारह लोग, सेना के आठ जवानों और अरुणाचल प्रदेश के चार युवा शामिल थे। अभियान दल ने आल्प्स पर्वत श्रृंखलाओं में 250 किलोमीटर से अधिक की शीतकालीन ट्रैकिंग की, जिसमें फ्रेंच, स्विस और इतालवी आल्प्स को कवर करने वाली tour tour de tour de Mont Blanc trek भी शामिल था। इस बहुआयामी अभियान का समापन भूमध्य सागर के बारह गहरे स्कूबा डाइव डाइव गतिविधियों के साथ हुआ है। पैरालंपिक स्पोर्ट्स अवार्ड 2021 अंतर्राष्ट्रीय पैरालंपिक समिति द्वारा घोषित किया गया। टोक्यो 2020 पैरालंपिक खेलों में उपलब्धियां हेतु एथलीटों, टीमों आदि को पुरस्कार प्रदान किया गया। सर्वश्रेष्ठ पुरुष एथलीट मार्सेल हग स्विट्जरलैंड के हैं, व्हीलचेयर रेसर। और आप देखेंगे कि सर्वश्रेष्ठ महिला athlete D A D de Groot ये नीदरलैंड के हैं, व्हीलचेयर टेनिस खिलाड़ी। सर्वश्रेष्ठ टीम वेटिस व्हीलचेयर रग्बी टीम से जुड़े हुए हैं। ठीक है। सर्वश्रेष्ठ नवोदित महिला खिलाड़ी अवनी लेखरा भारत के पैरा निशानेबाज। सर्वश्रेष्ठ नवोदित पुरुष खिलाड़ी एडम पेस्का चेक गणराज्य के बॉक्सिया खिलाड़ी हैं। एस जे एफ आई पुरस्कार 2021 ये sports journalist federation of India द्वारा घोषित किया गया है। S J F I medal Sunil Gavaskar को, S J F I sports man of the year Neeraj Chopra को, S J F I sports women of the year Mirabai Chanu को, S J F I team of the year भारतीय पुरुष हॉकी टीम को, S J F I para athlete of the year पुरुष में सुमित अंतिल और प्रमोद भगत।
S J F I para athlete of the year महिला में अवनी लेखरा को, किसे? अवनी अवनी लेखरा को, तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। कॉमनवेल्थ भारोत्तोलन चैंपियनशिप, और इसमें आप देखें तो क्या देखेंगे, ताशकंद उज्बेकिस्तान में संपन्न हुआ है। कहाँ? ताशकंद उज्बेकिस्तान में संपन्न हुआ है सात से सत्रह दिसंबर 2021 के मध्य, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। भारत ने इस प्रतियोगिता में कुल सोलह पदक जीते हैं और सोलह पदक में आप देखेंगे चार स्वर्ण हैं, सात रजत हैं, पांच कांस्य पदक भी शामिल हैं आपके। और कनाडा टॉप पर है, पांच स्वर्ण दो रजत के साथ सात टोटल जीते हैं, ठीक है। भारत दूसरे पर है, चार सात चार इसने स्वर्ण जीते हैं, सात रजत जीते हैं और पांच आप देखेंगे कांस्य सोलह के साथ। नाइजीरिया तीसरे, मलेशिया चौथे और श्रीलंका पांचवें। विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2021 ताशकंद उज्बेकिस्तान में संपन्न हुआ है। पदक तालिका में शीर्ष पांच देश, दक्षिण कोरिया नौ स्वर्ण पांच रजत सात कांस्य के साथ इक्कीसवें नंबर पर, उज्बेकिस्तान दूसरे, थाईलैंड तीसरे, चौथे यूक्रेन, रूस पांचवें नंबर पर, रूस किसमें पांचवें नंबर पर। भारत कुल एक पदक एक स्वर्ण के साथ तेईसवें स्थान पर रहा है। और विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2021 में भारत की तरफ से एकमात्र पदक स्वर्ण बिंदियारानी देवी ने क्लीन एंड जर्क प्रतियोगिता पचपन किलोग्राम भार में भी जीता है। तो इनका नाम भी याद रखिएगा, क्या करिएगा, याद रखिएगा। एशियाई नौकायन चैंपियनशिप 2021 और थाईलैंड में संपन्न हुआ है। भारत ने दो स्वर्ण चार रजत सहित कुल छह पदक प्राप्त किए हैं। पदक तालिका में तीसरा स्थान है। चीन पांच स्वर्ण एक रजत एक कांस्य पदक के साथ कुल सात प्राप्त कर तालिका में टॉप पर बना हुआ है। भारतीय स्वर्ण पदक विजेता अर्जुन लाल जाट रवि पुरुष डबल स्कल्स स्पर्धा में और अरविंद सिंह पुरुष लाइट वेट सिंगल स्कल्स स्पर्धा में। विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 बेलग्रेड सर्बिया में संपन्न हुआ है। क्यूबा तीन स्वर्ण पदक सहित सर्वाधिक पांच पदक जीतकर तालिका में टॉप पर है। कजाकिस्तान दो, दो स्वर्ण सहित कुल पांच पदक जीतकर दूसरे नंबर पर, अमेरिका दो स्वर्ण सहित कुल चार पदक जीतकर तीसरे, भारत एक कांस्य पदक के साथ संयुक्त रूप से आप देखेंगे सत्रहवें नंबर पर है। उत्तर प्रदेश सरकार ने भारतीय कुश्ती को वर्ष 2032 तक ओलंपिक तक गोद लिया है। 16 अगस्त 2021 को भारतीय कुश्ती संघ द्वारा इसकी घोषणा की गई। उत्तर प्रदेश सरकार बुनियादी ढांचे और सहयोग के तौर पर वर्ष 2032 ओलंपिक तक 170 करोड़ रुपए का निवेश करेगी। अगर आप देखिए कि इस तरह का अगर सुविधा मिलती है तो हमारे देश के खिलाड़ी कमजोर हैं, वो भी लाएंगे स्वर्ण पदक। उड़ीसा 10 वर्षों तक भारतीय हॉकी टीम का प्रायोजक है। ये आप देखेंगे 17 अगस्त 2021 को उड़ीसा सरकार की घोषणा के अनुसार 2023 में मौजूद प्रायोजन अनुबंध समाप्त होने के अगले अगले दस वर्षों के लिए पुरुष और महिला राष्ट्रीय हॉकी टीम का प्रायोजित बना है। राज्य सरकार 2018 से राष्ट्रीय हॉकी टीम को प्रायोजित कर रही है और आप देखिए उसका परिणाम आप लोगों को दिख भी रहा है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा देश के सर्वोच्च खेल सम्मान राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम परिवर्तित करके मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। और राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार युवा कार्यक्रम युवा कार्यक्रम खेल मंत्रालय द्वारा प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय खेल दिवस के दिन प्रदान किए जाते हैं। इस पुरस्कार के तहत एक पदक आप देखेंगे, एक पदक, एक प्रमाण पत्र और पच्चीस लाख रुपए का नगद पुरस्कार दिया जाता है। इसे वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में स्थापित किया गया था और पहला खेल रत्न शतरंज के विश्व प्रसिद्ध खिलाड़ी विश्वनाथ आनंद को प्रदान किया गया था, तो इसका नाम बदल दिया गया। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इसके साथ आप देखिए कि करंट अफेयर्स जो 2021-22 का है वो आपका कवर हो जाता है। क्या हो जाता है? कवर हो जाता है। और अभी तक आप लोगों ने देखा होगा कि राष्ट्रीय परिदृश्य देखा, विधिक परिदृश्य, अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य, आर्थिक परिदृश्य, वैज्ञानिक परिदृश्य, संक्षिप्तियाँ और खेल परिदृश्य। अब लोग हम लोग बात करेंगे, एक टॉपिक इसमें बचता है और ये उत्तर प्रदेश से संबंधित है। अगर आपके पास टाइम है तो आप लोग इस क्लास को देख लीजिए, आने वाली क्लास को। अगर टाइम नहीं है तो मत देखिएगा। खासकर उत्तर प्रदेश के जो बच्चे हैं वो जरूर इस क्लास को कवर करिएगा। आपके एग्जाम में उत्तर प्रदेश करंट अफेयर्स से भी क्वेश्चंस आते रहते हैं स्पेशल, समझ रहे हैं आपको। तो चलिए हम लोग मिलते हैं, आप लोग एंजॉय करिए, पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए।